था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया था अज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका देखो की चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उसी तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है कि वह इसा ही दे कि अधिन रकिरिए कि है रख्फी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हास में रखेंगे अभी कुछ निक कहें भी सब चीज हम दोंग हाउस मेंまで अभी आप मत पूछिए हम से, हम अभी कुछ निंग कहेंगे, देख एक चीर लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे, असाब की राय हम लोग सुनेंगे, आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभी मत चिंता करेंगे, आज पार के राख कहा है कि छेत्रे दलोप को खतम कर देगे, वो तो एक्शुली, देखिए, बात यह है कि आप लोगो तमसुरू से कहा रहे है कि पूरे मीडिया पर कप्जा कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे करस्त दुपियों कर रहा है, वो तो जो इधर-धर कर रहा है, और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आपको बत चिंता करिए, उन लोगों के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आइससे मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगे, आप च कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे यह दे आता है, तो काय का हम जुटे देखें, पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा आखबार देखते थे, आज कितना ज़्यादा सब चीज को बरबाद कर दिया है, तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा, यंगर नहों, हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिखोगे, और एक एक बात रखियेगा, बह आप लोग कर रहे हैं, आपरों में कर बढ़िये हैं, जब एक बात रहे हैं, और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे, जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा, का करते बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा, यह नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है। इसका कोई मतलब हैं कोई परकी नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्र में है कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है। जितना गाली देना देते रही है, कोई फरक नहीं पड़ता है, यह संकल्प है, यह बिहार की जनता का संकल्प है, 18 साल से मुख मंत्री है, जनता ने तै कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है, और लालू जी से मिल जाईए, किसी से मिल जाईए, राहूल गांदी से मिल जाए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारत्य जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परटवा पर जेडियू प्रवक्ता नीरेच कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदव में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो ही किया गया है अरे परिवार का इसमें सभी चांजियों का है तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एबे लेबल से को भी दी दिया जाएगा तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तया किया बहुत अच्छा हो गया कि इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है तब भी मर्द करके हम लोग करेंगे अभी मर्द कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे है कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कं दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवाग कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलेय मंतरी इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नही नहीं देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कई हो मेरे टो तो उसी तर रहे के लोगों बना दिया है च्पोड़ीये न हम वेलियो wissen अ रहानिगे क्या हैfar ज стать पिने करेंगे अफ्वी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हा acceptable में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जास लिजिए सब chem समें हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखिये लोगों के सामने अभी अभी भाटी का मिटींग कर लेए अब पूर राए हम लोग सुनेगे चो कुछ कर देंगे हैं कि पूरे मीडिया पर कब्जा कर लिया है कोई सरकार के पैसे कर संदूपियों कर रहा है तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता करिए उन लोगों के चाने से कुछ होगा अब आगला च किता मत करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कल उन्नों का स्टेट्मेंट ही सबसे आदे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितन ज्यादा सब शीद देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर्न हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिख होगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फायदा होगा तो वह करें कि आप दो जाए है और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अध्यात समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये कोई मतलब है यह संकल्ब है यह बिहार की जन्ता का संकल्ब है 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के है। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत कर रहे हैं सिध्य आपको लिए चलते हैं सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है अब ही मर्ज करेंगे अभी मत कुछ कुछी है सब्सक्राइब को अब नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम न दिया न न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये ए हमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया था आज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे है कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका दे क्यों की चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उत्व तो अपनी तो अच्छी-च्छी आपको पीजे पीजों कर रहा है तो यह वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लो अब आप अभी चिनता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे सब चीज हम लोग हाउस पे रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करेंगे कर रहा है और कोई सरकार के पैसे कर सदूपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप कर वो निरने ले लेगी आई से मुक्ति होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगा अंड़ लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कर उन्हों का स्टेट्मेंट ही सब से दे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तो फिर देखें जाए बहुत फाइदा हुगा तो वो करें कि आप जिंता मत करिए तो अब जो लोग कर रहे हैं तो अब जो बजिए हैं और जेपी की जैनती पर आयुजेत राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्र मारे लिया और हम ने दिया न को उसका मरवा कम था तो उसको कौन बना दिए एमैल्या मंत्रीी इसके पिता जी बना दिये लसे तो उनको छोड़कर कर अ आया हम उसको मंत्री कहां बना दिए बात ि उसका कोई सेंझ नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस्षा कि अंपतारी जीतना गाली देना देते रही है क्योंफ फरक नहीं पड़ताई है संकल्प है यह जनता specifically कौनतरी है जनता ने तय कर लिया का आपको उखाड़ कर फ्ट्रेक और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते ह जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बात का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवा में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं आप सब दो को जो भी किया गया है परिवार का सभी चाथी में उसी समय पूरा सब करके और House में भी रख दिया जाएगा तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे करेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का सविकरन को जाना फोकस दिया है कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर मे कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उसका का देखिए उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आब उतो आपनी तो अच्छी-च्छी आप तो पीजे पी जो कर रहा है कि आइसा एसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलि अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीज लोगों के सामने अभी सब की राय हम लोग सुनेंगे और उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता कर लिए कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्दूपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखने नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आपको बत चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आइस से मुक्ती होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेग कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्यादे आता है तो का है का हम जुटे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर कि आप जाना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फायदा होगा तो कि अपरों में कर बढ़ी है तो कि अपरों में कर बढ़ी है सिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वही सिम के ब्यांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा ति नतीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है ईसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं तो कोई साधारन है उसका बाप कोई जद कौँ दिया हम्ने दियन घिलannah और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस न पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जंता ने तई कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जंता पा सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जौतरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवा में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आनो इक थिसी का बीजले परिवार का सभी चात्थलिका है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सभ कर Τरके और हाॉसमें भी रख दिया जाएगा सब एक एक चीज़ को रख देगे तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने रखेंगे बहुत अच्छा हो गया किसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे सब्सक्राइब करेंगे अभी मत कुछ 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 है कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का सविकराण को जाना फोकस दिया है कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर मे है कि अंड़ बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका देखें की चर्चा मत करें आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप मुझत अपनी तो अच्छी आप तो पीजे पी यो कर रहा है कि ऐसा एसा लोगों को कहो जो समझे आदे हम को ग़िया तो उसी तो रहते लोगों को बना दिया है तो छोड़िया ना हम भाइलू देते हैं जो सै जब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जान लिजीए, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछी है हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, एक एक चीज लोगों के सामने, अभी नौ पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख सब की राए हम लोग सुनेंगे, आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समयाभी मत चिल्ता करेंगे। क्या आप लोगों समसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे करस्त दूपियोग कर रहा है, वो तो जो इधर भर कर रहा है, और इसलिए अंड़ बंड़ परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, अब तो हम उन ल जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आइस से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगा, अब कितम करें, हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, वो लोग क्या क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बता देत कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्यादे आता है, तो काय का हम जुठे देखें, पहले आप जानते हैं, हम बच्पन से कितना ज़्यादा आखबार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा, बहुत पायदा होगा आप से कुछ दह में करबढ़ी हैं, तब आप जोने करबढ़ी हैं, आप जोने कर बढ़िया हैं सिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सिम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना पकर चुब करके गया जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है ये संकल्प है ये बिहार की जनता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पइन्ट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे LAD और सेम के बयान पर बेज़पी प्रदेश रद्याक्ष सम्राठ जोधरी के परटवार पर जेडियो प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है। जेडियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाषा निकली है। जेडियों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै कि बहुत अच्छा हो गया। इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे। और उसको आगे क्या करना है, सब भी मर्द करके हम लोग करेंगे। अब ही मत कुछ कुछी हम से। अच्छा कह रही है कि लालू यादब के दबाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पोकस दिया है। इसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं। वो कोई साधारन है। उसके बाप को इजद कौन दिया। हम ने दिया नौर उसका उसका सुमरवा कम था। तो उसको कौन बना दिये। Para Ilamantri इसके पिता जी बना दिये। अच्छा उनको छोड़कर किया। कोई पाठी नहीं कोई सेंस नहीं थे उसकी बात क्यों करते हैं उसी शक्कर में है कि अन्डवंड बोलेगे उसका क्यों मतलब है को इसाही देख रहा है कि ऐसा अईसा लोगों को कहो जो समझी सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पूछिए हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिए कि आज पाक के राश्च का है कि छेत्रे दर्व को खतम कर लेंगे वो तो एक्शुली देखिए बाद यह है कि आप लोगो तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर्ष्ट दूपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए तो अगर वो निरने ले लेगी आई से मुक्ति होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगे अंड़ों के उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं उन लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेट्म चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर्न हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौ काई लोग का रहे हैं कि उनके घर पर खिंतू करने नहीं कि रहे हैं अपरों में कर बढ़ी है तो जान रहे हैं कि आप लोगों को जान रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे मौहिस्तियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीज़ेपी प्रदेश रध्यक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर मे है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है आठारा साल से मुख मंत्री है जंता ने तय कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जंता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाफ पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम क्या है। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोथरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है अब ही मर्ज करेंगे अब ही मर्ज कुछ कुछी है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये ए हमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक् अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैलू देते हैं पारनखे मैं अब आप जो कुछ में करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालिजीर सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ निंग कहेंगे एक चीज लोगों के सामने अभी नौ पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी स कर रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम चा कर लिया है और कोई सरकार के पैसे करस्तुपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिए नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेक्टमेंट देखरे नहीं जाते है आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो न दिरने ले लेगी आई इससे मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सब स जादे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज्यादा आखबार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तो फिर जाएगा बहुत फायदा हुगा आप जिन्ता मत करें हैं अब जाएगी तो पर फिर यह दो आप इस दिना जाना और जेपी की ज्रहनते पर आयुजित राजकी ये समारों में शरकत करने पहुंचे जिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराथ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि निशे कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर म आठारा साल से मुख मंत्री है जनता ने तै कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनो युद्ध लड़ा है और तीनो युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के है। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सब्सक्राइब के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाफ कोई जत कौन दिया हम न दिया हूं न दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया तो आज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है उसका क्यों की चर्चा मत करिए, आप बोल दिये था आपको हम बता दिये, आप उस तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है तो ये न वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये न हम भैल्यू देते हैं अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जाअ लिजीए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अ अभी आप मत सब की राय हम लोग सुनेंगे और उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिए क्या है कि चेत्रिय पार्टी को खतम कर देंगे उस तो एक्शुली देखे बाक यह है कि आप लोगों तुम सुम चुलसे कर रहे हैं कि पूरे मीडिया प्रकम्जा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्व दूपियोग कर रहा है उतो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्ययू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई statement देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोगों के चाने से कुछ होगा अब अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं अब जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आई से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगे हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं उन लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट थी सबसे दे आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं हम बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फायदा हुगा आप जिल्ता मत करिये तो आप लोग कर बढ़िये हैं और जेपी की जहनते पर आयुजेत राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी ने कहा कि निशे कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्क तारव साल से मुख मंतृ है जनता ने ताय कर लिया कि आपको उखाड कर फेकनां नितीज कुमार जी किमिरे पिता जी से 20 साल चोठे नितीज कुमार जी हाप पाइन पहंनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवा पर जेडियू प्रवक्ता नीरेच कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रुप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में में कईदियों का उसी रूप से व्यवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं आप सब लोगों को जो भी किया गया है आणोल इक सिसी का भी है अरे परिवार का निसमों सभी चानि लोग का है को सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैय किया, बहुत अच्छा हो गया, इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे, और उसको लाद आगे क्या करना है, अच्छा करके हम लोग करेंगे, अभी मत कुछ कुछी हम से, अच्छा कह रही है कि लालू यादब के दबाव में आपने वाई का समिकरन पर जाना फोकस दिया है, बहुत अच्छा कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, हूँ कोई साधारन है, उसके बाप कोई जत कौन दिया, हम ने दिया न, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये, एमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, और उसको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पार्टी बदला, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिये, आप पोल दिये था, आपको हम बता दिये, आप उतो आपनी तो अच्छी-अच्छी आप तो BJP जो कर रहा है, वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो, जो समझे आदे हमको कर लिया है, तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है, तो छोड़िये न हम भैल्यू देत अब आप अभी चिंता मत करिए, हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे, अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जालीजिए, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछी हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, एक एक चीज लोगों के सामने, अभ कि राय हम लोग सुनेंगे और उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समयाभी मत चिंता करें क्या चेत्रे पार्टी को खतम कर देंगे हो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो कर रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है कोई सरकार के पैसे कर्ष्ण दूपियों कर रहा है तो जो इधर भर कर रहा है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट पर देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिए आप मत चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आ इससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा लोग क्या क्या उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट थी सबसे ज़याता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज्यादा सबसे देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जीगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं ज जान बूच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीज़ेपी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जंता ने तय कर लिया है का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाइए किसी से मिल जाई है राहूल गांदी से मिल जाई है जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे हैं। भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में आमदवाद में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बातशीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का जिसमें सभी चाति मुखा है तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एक एक चीज़ को रख देंगे तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देंगे हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे करेंगे अब ही मत कुछ कुछी है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का सविकरन पर जाला पोकस दिया है इसका कोई मतलब है इसका आप नाम ले रहे हैं हो कोई साधारन है उसके बाप कोह इजट कौ나 दिया हमने दिया ना उसका हुमरवाग कम था तो उसको कौन बना दिये मलय मंतरी इसके पिता जी बना दिये और से इसको छोड़कर के आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया थाज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका देखे उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है तो ये न वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है तो उसी जो कुछ मी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जांद लिजीए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी हम से हम अभी कुछ करेंगे देख एक चीद लोगों के सामने अभी तो नो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करें कि अब लोगों को तुम से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कप्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब चिता मत करिए भाचार करें हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे ज़या आता है तो काह का हम जुठे देखें पहले आप ज जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहीं हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा हो और जेपी की जेनती पर आयूज़ेत राच की समारों में शरकत करने पहुचे सिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश द्यात समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीज़पी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीज़पी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं बढ़ता है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाफ पइंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के है। और सीम के बयान पर बेज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है, राजनीत का महामुर्ख है, भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें, सिध्य आपको लिए चलते हैं पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया, बहुत अच्छा हो गया, इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे, आउस में आगे क्या करना है, सब भी मर्ज करके हम लोग करेंगे, अभी मत कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, वो कोई साधारन है, उसके बाप को इजद कौन दिया, हम ने दिया ना, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये, इमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, असरद उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सेंस नहीं है, उसकी बात क्यूं करते उस शक्कर में है कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका देखिए उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उस तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लीजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी तो नो पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में केक पार को रख देगे, असाब की राय हम लोग सुनेंगे, आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभीमत चिंता करें। वो तो एक्शुली, देखिए, बाद यह है कि आप लोगों को तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम्जा कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे कर सदूपियोग कर रहा है, वो तो जो इधर-धर कर रहा है, और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है, तो उसक अला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आ इससे मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगे, आप पिस्ता मन करें, हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, उन लोग क्या-क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देतें, और आपको हम बता देतें, कि आज कर उननों का statement की सबस्जादे आता है, तो का है का हम चुटे देखें, पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज्यादा आख्वार देखते थी, आ कितना ज्यादा सब शीद दे हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिखोगे, और एक एक बात रखियेगा, बहुत फायदा होगा। और जेपी की जैनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे, सिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी पर जम करने शाना सादा, का आप बीजेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है, जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे, वहीं सिम के ब्यांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी ने कहा, यह नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, वो कोई साधारन है, उसके बाप कोई जद कौन दिया, हम ने दिया न, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये, एमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, और उसका उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंत् है शाब करके गया धाद गया रोज पाटी बदला उसका कोई मतलबятель कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं यह उस शक्कर कर लिया है कि आपको उखाड़ कर फेक देना है और लालु जी से मिल जाईये किसी से मिल जाईये रागे जनता जब संकल पिले चुकी है बहरतीय जनता पाटी के नि नितृत में आपको उखाड़ कर फेकना और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश शद्यक्ष समराथ जौतरी के परटवा पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश शद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के कालखंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं कि अपने पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे आउस बाद आगे क्या करना है अब हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये असरद उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पार्टी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंड बंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करि आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप तो आपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पी जो कर रहा है तो ये न वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये न हम भैलू अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी हमसे हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीज लोगों के सामने अभी तो कि आप लोगो तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्त दुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत च चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आइससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा आप चिंता मत करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सबस्यादे आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज्यादा अखबार द देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहीं हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा होगा आप जिलता मत करिए और जेपी की जयनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यक्त समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा ये नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं बढ़ता है की अध्यार फेरोज कुई मतलब मुझे काे जिसम आपस्यान करते हैं इसे साधर हुप आज अध्याद उसका आदआ कम था तो कौन बनादी है इमेलें मंघ्री इसके फिता जी बनादी है और उसका थों जोट करके आया हमको मंघ्री कहा बनादी है उसको कोई पार्टी नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शकर में है कि अंड बंड बोलेगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाफ पइंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बया बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे और उसको लाद आगे क्या करना है करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हम से कह रही है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समय करन पर जादा पूकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया था अज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर म अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैलू देते हैं अब अभी चिंता मत करिये हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हमसे हम अभी कुछ निक कहेंगे देखे एक चीज लोगों के सामने अभी पमनो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिल्ता कर लिए कर देखे बात यह है कि आप लोगों को तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे करस्त दूपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखने नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाओ में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जन नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेट्मेंट की सबस्याद आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं जब एक बार आपको पिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फाइदा होगा आप जिन्ता मत करिये तो आप लोग कर बढ़िये हैं और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई पर्क नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं हूँ कोई साधारन है उसके बाप कोई जट कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्क साल से मुक मंतरी है जनता ने तै कर लिया कर आपको उखाड़कर फेक देना है या किसी इसे नुदा जाएं नितीश कुमार जी मेरे पिता जी से बीस साल चोटे नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष जोथरी के परटवा पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है आमदवाद में रहे हैं आमदवाद में कईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाषा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत कर रहे हैं सिध्य आपको लिए चलते हैं सब्सक्राइब से अरे परियवार का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाऊस में भी रख दिया जाएगा तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे करेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरन को जाना फोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर मे है कर्यight.... कोई संस नहीं है उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिए आपको हम बता दिये आप उंसे अपनी तो अच्छि-अच्छि आप तो बीजेपी जो कर रहा है कि आयसा-इसा लोगों को क्यों समझे-ादे को कलिया है तो उसी तो जंट के लोगों को बना दिया है हम चिंता मत करें हमे जो कुछ भी करेंगे पहले पहले हाउस में रखेंगे एक एक चीज लोगों के सामने हमंगे पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आ उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता कर लिए क्या है कि आप लोगों को तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्दूपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब चिता मत करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे ज़या आता है तो काह का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्प जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहीं हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा ह जब लोग कर रहे हैं जब लोग कर रहे हैं और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात सम्राठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सिम्र के बैंतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष सम्राठ चौधरी ने कहा उसका दनको छोड़ करके आया हम उसको मंतरी कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं बात शक्र में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जा मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितिष कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का का म कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम की और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोथरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में में कईदियों का उसी रूप से व्यवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरोल एक शिसी का भी अरे परीवार का शवी चातिा का है उससी समय पूरा का पूरा सब गरके और हायूस में भी रख दिया जाएगा सब ए में लेमे इंल से तो दी दो आएगा जाएगा एक एक शीम को दानेगे हैं तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने रखेंगे बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हम से कह रही है कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पूकस दिया है इसका कोई मतलब है इसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर म पूर्णाइब देखें चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उतो आपनी तो अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है तो यह वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है पर जोडी है ना हम भैल्यों देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिये हम जो कुछ मी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिये, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पूछी हैं हम से, हम अभी कुछ निंग कहेंगे, देख एक चीज लोगों के सामने, अभी नोध पाटी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक बाद को रख देगे, और सब की राय हम लोग सुन करेंगे और उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करेंगे पूरे मीडिया पर कमजा कर लिया है और कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरें नहीं जाते हैं आप सब्सक्राइब करें आप नोगों के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी इससे मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगे अब प्ताम करें हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट छी सबस्यादे आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहीं हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फायदा और जेपी की जैनती पर आयुजित राच की इस समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्याक्ष समराठ चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रद्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा प्रदेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं हूँ कोई साधारन है उसके बाप कोई जग कौन दिया हम ने दिया ना जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुक मंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे नितीज कुमार जी हाफ पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रुप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदव कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंत्र ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्या आपको लिए चलते हैं सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोग तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने तय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे आउस को आगे क्या करना है जो हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछ ही हम से कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पूकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज नहीं है उसका कोई मतलब कर नहीं है उसका को सिंग नहीं है उन्युय मतलब क्रिए आप बोल दिए आपको हम बता दिए आँ तो sexual अपड़े लोगों को कहोडिये ही ओसा ही बनी तरह singerse तो उसी तुरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भाईलू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ मी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जाख लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी नोपाटी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे अब उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करेंगे क्या चेत्रे पार्टी को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कमजा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्त दुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंड़ मंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिए आप तो बत चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निर्ने ले लेगी आईस से मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता है उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट जी सब से ज़याता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं हम बच्पन से कितना ज़्यादा आख़वार देखते थे आज कितना ज़्यादा सब चीज़ को बरबाद कर दिया है तो अब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहीं हम तो पुराने लोगों को जान रहे है जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फाइदा होगा आप से आप लोग कर बढ़िये है और जेपी की जहनते पर आयुजेत राच्किय समारों में शरकत करने पहुँचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी ने कहा कि निशे कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते है उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है आठारा साल से मुख मंत्री है जंता ने तय कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतीय जंता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाफ पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे हैं। भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं आमदवाद में कईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का जिसमें सभी चातियों का है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एवे लेबल से को भी दिया जाएगा तो इसी लिए एक एक चीज को रख देंगे हम लोगों ने टाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे जा अग्या करना है करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछ ही हमसे कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पूकस दिया है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस सब का देखें कि चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उतो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है यह वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है क़लिया हा है अभी चिंता मत करें अभी चिंटा मत करीए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में केक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आ उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करिए क्या है चेत्रे पार्टी को खतम करना है वो तो एक्शुली देखिए बाद यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्त दूपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो को निरने ले लेगी आई से मुक्ति होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगे अंड़ों के उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं उन लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेट्मेंट की सब जादे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा आखबार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तो फिर देखे बहुत फाइदा होगा तो वो करें कि अपर ने कर बढ़ी है तो आप जरना है तो आप जरना है कि इन देखें अदिनना जर्यादा कि इस दिना जर्कति करने पहुंचे जिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात सम्राठ चोधरे पर जम कर निशाना साधा का आप बीज़पी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीज़पी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा ति नितीश कुमार जितनी गाल दिया हम ने दिया ना अउसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये मंध्या मंत्री इसके पिता जी बना दिये औसे उन बंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है आठारा साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पइंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बया बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने रहे किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको लाद आगे क्या करना है करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हम से कह रही है कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समिकरन पर जाना फोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर म करें आप बोल दीये आपको हम बता दिए आप इंटम से को भी ये कि यव सा ही देख रहा है कि ऐसा एसा लोगों को को खो जो सब्में हादे को तो उसी तुरह के लोहों को बना दिया है, तो फोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं, अब आप अभी चिंता मत करिए, हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे, अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जान लिजीए, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी मत पुछी है हम से हम अभी कुछ निंग कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी पमनो पार्टी का मिटिंग कर ले अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे आ सब की राय हम लोग सुनेंगे आ उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चि कर रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कप्जा कर लिया है और कोई सरकार के पैसे कर संदूपियों कर रहा है तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिता मत करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आइससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा आप चित देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्यादे आता है तो काय का हम जुटे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा होग अपरों में कर बढ़िया है और जेपी की जहनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिमनतीश कमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यक समराठ चौधरी पर जम करने शाना साधा का बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे मुईस्तियम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर मे है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है कि अठार साल से मुकमंत्री है जंता ने तय कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल पिले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे थे और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदव में कैदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं मैं का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और emlavel5 दी दिया उनकी लगानें के तो इसीलिए एक ऐक चीज़ को रख देगे हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और आगे क्या करना है करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी है हमसे कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समय करन को जाना फोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम न दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिये, आप पोल दीए था आपको हम बता दिये आपूं तो आपनी तो अची अची आपनी भी कर रहा हैं ये न वहाइन देख रहा है कि ऐसा ऑप लोगों को कहो जो सम्झे आदे हमको करिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है खोड़िये हम भैलू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, देखे एक जीर लोगों के सामने, अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे, अब सब की राय हम लोग सुनेंगे, हाउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को, वो उसी समयाभी मत चिंता करी है, जेपी रख देगे, जेपी रख कर देगे, जेपी रख कर देगे, खुदे रख देगे, वो तो एक्ष्वली, देखे ए बात ये है, कि आप लोगो दमसुरू से कहा रहे है, कि पूरे मीडिया पर कप्जा कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है, वो तो जो इधर दर कर रहा है, और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैलिव नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आप तो मत चिंता करिए, उन लोगों के चाने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, अज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आप इससे मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगा, आप चिंता मत कर चिंते, कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्यादे आता है, तो का है का हम जुटे देखें, पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तब फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा, यंगर न हो, हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिखोगे, और एक एक बात रखियेगा, बह आपरों में कर बढ़ी है, और जेपी की जेंदे पर आयुजित राच की इस समारों में शरकत करने पहुचे, जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी पर जम कर निशाना साधा, काब बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को अमार इस सियम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी ने कहा, कि निटेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, वूँ कोई साधारन है, उसके बाप को इजद कौण दिया, हम ने दिया, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौण बना दिये? एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसको कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर में है खेंडबंड बोलेंगे उसका कुई क्ट overs जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाफ पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम क्या है और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदव में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब दोओं को जो भी किया गया है और अरे परिवार का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और आउस में भी रख दिया जाएगा तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है तो भी मर्द करके हम लोग करेंगे अभी मर्द कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये ये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया था आज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उसका कर्में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उतो अपनी तो अच्छी-च्छी आपको पीजे-पीजो कर रहा है यह वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझ अब अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे हमSe हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखिए लोगों के सामने अभी तुमनों पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करें कर देखिए बात यह है कि आप लोगों को तंसुन से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कप्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आपको बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्याक्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते ऑर आपको हम बता देते कि आज कल उननों का स्टेटमेंट इस सबसे अदे आता है तो का कर का हम जुटे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना जादा देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं जब एक और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अध्यात समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे मुईस्तियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्क 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुम और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राथ जौधरी के परटवा पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सब्सक्राइब के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना सब्सक्राइब करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हम से कह रही है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समय करण पर जाना फोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम न दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया था आज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक पड़ी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिये हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जाद लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पूछी है हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी पूरे हाउस में एक एक बात को रख देगे, अब सब की राय हम लोग सुनेंगे, हाउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभी मत चिंता करिए। पूरे मीडिया पर कब्जा कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे कर सदूपीयोग कर रहा है, उसी लिए अंडबंड परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आप नो बच चिंता करिए, उन लोगों के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आप इससे मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगा, आप चिंत स्टेटमेंट ही सबसे जदे आता है, तो का है का हम जुठे देखें, पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा आखवार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा, यंगर नहीं हो, हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिख होगे, और एक एक बात रखियेगा, बहुत फायदा होगा, आप स और जेपी की जैनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे, जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्याक्ष समराच चौधरी पर जम करने शाना साधा, का बीजेपी जान बुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है, जो सबस से ज्यादा हमको गाली दे, वहीं स्तियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रद्याक्ष समराच चौधरी ने कहा, कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब मातर्व है जिसक आप नाम ले रहे हैं वह कोई साधारन है उसके बापको इज़त कौँ दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सि यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जंता ने तै कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जंता पाटी के नित्र का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राथ जोधरी के परेटवा पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में में गईदियों का उसी रूप से ब्यवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंत्र ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते है अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का सभी चातियों का है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा जाएगा तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों को सब्सक्राइब करिए एक वार सभी पार्टियों के साथ मिलकर के हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पह अब मतलब है इसका आप नाम ले रहे हैं हो कोई स्थाधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया, हम ने दिया न, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये, एमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, और उसका उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पाट पूइ सेंस नहीं है उससा का देखो कि चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उत्तो आपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पी जो कर रहा है तो यह न वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी अब पूरे हाउस में केक पार को रख देगे और सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करिए अब पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे करस्त दुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आपको बत चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आइससे मुक्ती होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेग कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्यादे आता है तो का है का हम जुटे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर ज जना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखियेगा बहुत पाइदा होगा तो अब आफों मत करिये अफ्रों मत कर बढ़िये हैं आप जोड़ीया है निटेश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी ने कहा ति निटेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है आठारा साल से मुख मंत्री है जंता ने तै कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जंता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनो युद्ध लड़ा है और तीनो युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोथरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अपने पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने टाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ है हमसे कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्क अपड़ी तो अच्छी आप तो पीजेपी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिये सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पूछी है हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीद लोगों के सामने अभी तो नो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करिगे क्या है चेत्रे पार्टी को समाफ कर देंगे कि रिजनल पार्टी को खतम कर देंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्त दुपियों कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप नो बत चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आ इससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगे अब चिंता मत करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कर उन्हों का स्टेटमेंटी सबस्यादे आता है तो काय का हम जुट्टे देखें पहले आप जानते हम जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहीं हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा होग आप लोग कर बढ़िया है आप लोग कर बढ़िया है और जेपी की जएनती पर आउज़ित राज्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात समराठ चौदरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सिम्र के बैंतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा अवसे दूनको छोड़ करके आया हम उसको मंतरी कहा बना दिये है उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई उसका कोई सिन्स नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस सक्कर में है क्यद्वंड बोलेगे उसका कुझ मतलब है जितना गाली देना देते रहेści कोई फरक नहीं पड़ता है यह Sankal Crim अठारा साल से मुंक्वमंत्री है जनता ने कर लिया का आपको उखाड की देना है और लालु जी से मिल जाईए, किसी से मिल जाईए, राहूल गांधी से मिल जाईए. जनता जब संक्र्प ले चुकी है, बारतिये जनता पाटी के नेत्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है. नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे हैं। भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में आमदवाद में कईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्च कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का तो सभी चांदि मुखा है तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे करेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरन पर जाला पोकस दिया है कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया था आज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्क पड़ी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी तो नो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता कर लिए कर देखिए बात यह है कि आप लोगों को तमसुर से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे करस्दूपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अप चिता मत करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे ज़या आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्प जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहीं हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा हो तो वो करे कि आपरों में कर बढ़िया है अपरों में कर बढ़िया है वोगेज़क फिर देखेंगे और जेपी की ज्वेनते पर आउज़ेत राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिम्रतीश कमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात समराठ चोधरे पर जम कर निशाना साधा का आप बीज़पी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीज़पी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाल गाली देना देते रही. से फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प подар 18 साल से मुंखमंत्री है जंता ने तैकर लिया कि का आपको उखाळ कर ठेक देना है और लालूजी से मिल जा हीये किसी से मिल जाए राहूल गांधी से मिल जाए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारत्य जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के है। और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस मिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्या आपको लिए चलते हैं अपने पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे आउस बाद आगे क्या करना जो हम भी करना है अब ही मर्ज करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हम से करें लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समय करन पर जादा पोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसके उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया थाज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उ सब का देखो कि छर्चा मत करिये आप बोल दिये था को हम बता दिये आ So अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पूछी है हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीज लोगों के सामने अभी तो प्रिजनल पार्टी को खतम कर देंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे कर्शत दुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिए, आप तो बच चिंता करिए, उन लोग के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आइस से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे आप चिंता मत करिए, आप उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, वो लोग क्या-क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बता देते हैं, कि आज कल उन्हों का इस्टेटमेंटी सबस्यादे आता है, तो का है का हम जुटे देखें, पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा आखबार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया हो आपरों में कारबढ़ी हैं, आपरों में कारबढ़ी हैं और जेपी की जैनते पर आयुज़ित राच्की यस्दमारों में शरक्त करने पहुचे सिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात समराष ही पर जम करने शाना साधा का आप बीज़पी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे मुईस्तियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीज़पी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है आठारा साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है भारतिय जनता पाटी के नितरित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बयान बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें आमदवाद में गैदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंत्र ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरोल कि सिसी का अरे परिवार का है जिसमों को सभी चाति तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना जो हम लोग करेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ पूचिया हमसे कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समीकरण पजाला पोकस दिया है वाईस सा कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं हूँ कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया था आज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्क पड़ी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिये सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज़ लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में केक पार को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिए पार्टी को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बाद यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्त दूपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बत चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा पर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कर उन्हों का स्टेटमेंट जी सबसे ज़्याता है तो का है का हम जुठे देखे पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज्यादा अख़बार देखते अग इतना ज्यादा सब शीद देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा होगा आपको बढ़िया है जेपी की जैनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नतीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम न दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं। उस शकर में है कि उन्द बंढ बोलेंगे उसका कोई मतलब है। जितना गाली देना देते रही, कोई फरक नहीं पड़ता है, यह संकल्प है, यह बिहार की जनता का संकल्प है, 18 साल से मुख मंत्री है, जनता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है, और लालू जी से मिल जाईए, किसी से मिल जाईए, राहूल गांदी से मिल की है, बारतिये जनता पाटी के नेतरित में आपको उखाड कर फेकना है, नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे, नितीज कुमार जी हाप पइंट पहनते होंगे, जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे, तीनो युद्ध लड़ा है, और तीनो की भारतिये जनता पाटी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश सद्यक्ष बना दिया है, जो अज्यानी है, राजनीत का महामुर्ख है, भाशाई रूप से लंपट है, और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ, कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में, जेल यात्रा में आम द्वाद में कैदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है, जो उनकी भाशा निकली है। यहारा सिन्खक और भाशा निकली है, बहुत अच्छा हो गया, इसको सबसे पहले हम आश में रखेंगे, अउस क आगे क्या करना है, लोग में हम लोग करेंगा, अभी मत कुछ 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 नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम न दिया ना उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आभू तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है यह न वह इसा ही देख र अब आप अभी चिन्ता मत करेंगे हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जाद लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक जीर लोगों के सामने अभी तो अमनों पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे आज सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिए कर देखे लिए कि पूरे मीडिया पर कप्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब चिंता मत करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सबसे ज़या आता है तक का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहीं हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा हो जब नहीं होगा अपको फिर मौका मिलेगा पर इतना बढ़िया लिखोगे और जेपी की जयनति पर आयुजित राचकी समारों में शरकत करने पहुंचे जिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष सम्राठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं स्थियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजे बाप को इजद कौन दिया हमने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई कोई पाटी नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तई कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाए ए राहुल गांदी से मिल जाए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के है। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश शद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश शद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्या आपको लिए चलते है पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है जो हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हम से कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पूकस दिया है कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिताजी बना दिये और उसके उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका क कर देखें कि चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा एसा लोगों को कहो जो सम्झे आधे हम को गलिया है तो उसी अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ मी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे हम आपकों कुछ नहीं कहेंगे जालीजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी हम से हम अभी कुछ करेंगे देख एक चीद लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे और सब की राय हम लोग सुनेंगे और उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करेंगे क्या है कि चेत्रे पार्टी को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कप्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदूपियों कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट अब देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आ इससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा तो अब उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कर उन्हों का इस्टेटमेंट फी सबस्यादे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग और जान रहे हैं जब एक बार आपक पर जान बूज कर वैसे वैसे लोगों को अमारे पीछे नहीं देखेंगे और जान बूज कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीज़ेपी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा ति नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड़कर फेक देना है और नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रध्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है जेल यात्रा में आमदवाड में रहें हैं आमदवाड में कैदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाषा निकली है और इस बीज़ ब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरोल इकिस्टिसी का भी अरे परिवार का जिसमें सभी चाती में का है तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एवे लेवल से को भी दी दिया जाएगा एक एक चीज़ को लोग आनेगे तो हाउस में लोग रखेंगे तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देंगे हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको लाद आगे क्या करना है करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ है हमसे कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समय करन पर जाना पोकस दिया है कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बंदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक् पड़ी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिये हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालिजिये सब चीज हम लोग हाउस मे रखेंगे अभी आप मत पुछिये हमसे हम अभी कुछ निग कहेंगे एक चीज लोगों के सामने अभी पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक बार को रख देंगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समयाभी मत चिल्ता करें। जनता का जो हालत है तो अगर वो निर्नेट करें। ले लेगी और इससे मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा। हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं। वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्याद आता है। तो काय का हम जुठे देखें। पहले आप जानते हैं हम बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे। आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है। तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते। आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तब फिर देखेंगे। और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर्न हो। जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा। बहुत फायदा होगा। आप चिंता मत करें। आप लोग कर बढ़ी है। और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी ने कहा कि नतीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक 15 साल से मुख्मंतरी हैं, जंता ने तई कर लिया को आपको उखाड कर फेक देना है, और लालु जी से मिल जाईए, किसी से मिल जाईए, राहूल गांदी से मिल जाईए, जंता जब संकल्प ले चुकी है, भारतिय जंता पाटी के नितरित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राट जोधरी के परटवा पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्रति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सबसे पहले हम आउस में रखेंगे आगे क्या करना है अब ही मर्ज करेंगे अभी मत कुछ कुछी है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये ए हमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक् अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिये सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हमसे हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीज लोगों के सामने अभी सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता कर लिए क्या है कि आप लोगों को समय कर लिया है कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है अग कोई सरकार के पैसे करस्दूपियोग कर रहा है उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई इस्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आ इससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अपके तमकरिए उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे ज़या आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन स से कितना ज्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जीगा यंगर नहीं हो हम तो पुरान आप लोग कर रहे कि उनके घर पर खिंतू करने नहीं है रवितां कर पखाग और तैलोग कर रहे हैं आप लोग कर बढ़िया है और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अध्यत समराठ च पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम्र के ब्यांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा ते नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्क नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे नितीज कुमार जी हाफ पइंट पेहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम क्या है। और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में आमदवाद में कैदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाषा निकली है। और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं। अब सब दोगों को जो भी किया गया है आरो लिकी सिसी का भी है। अरे परिवार का निसमे सभी चाति लुटशा लएं। तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा। सब इवे-लेबल से को भी दिदिया जाएगा। तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछी है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरण पर जाना फोकस दिया है इसका कोई मतलब है इसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया था आज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक् पड़ी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिये हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे ja bardzo आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जान लिजीए, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछी है हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, देख एक चीज लोगों के सामने, अभी नौपाटी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे आप सब की राए हम लोग सुनेंगे, आउसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समयाभी मत चिल्ता करेंगे आज पाके राष्ट अच कहा है कि छेत्रिय दर्व को खतम कर देगे, वो खुदे कतल हो जाएंगे वो तो एक्ष्वली देखिए बाद यह है कि आप लोगों तमसुरों से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्त दूपियोग कर रहा है, वो तो जो इधर दर कर रहा है आई इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए, आप तो मत चिंता करिए, उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी, आईस से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगा हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते है वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सबसे दे आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं, हम बच्पन से कितना ज़्यादा आख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़ियां लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा होगा तो आप लोग कर बढ़िये है तो आप लोग कर बढ़िये है और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना सादा का बीजेपी जान बुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सिम के बैंतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नतीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वह कोई साधारन है उसके बाप कोई जट कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है जीतना गाली देना है देते रही, कोई फर्क नहीं पड़ता है, यह संकल्प है, यह बिहार की जहनता का संकल्प है, 18 साल से मुक्मंत्री है, जहनता ने टय कर लिया कि आपको उखाड़ कर फेक देना है, और लालू जी से मिल जाईए, किसी से मिल जाईए, राहुल गांधी से मिल जाई जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम क्या है। और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में आमदवाद में कैदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाषा निकली है। सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा। सब एवे लेवल से कोई दी दिया जाएगा। हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हमसे। सब करेंगे लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समय करण बना दिया है। उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न। और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये। एमेलिया मंत्री। इसके पिता जी बना दिये। और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये। और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पाटी बदला, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंड बंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिये, आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आपू तो आपनी तो अच्छी अच्छी आपको बीजे पी देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं बार सुषक्ण का निदान प्रहां कि ऐसा आपको किया हम जो जो कुछ मिक करेंगे पहले हाॉस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जम Todos के साब अब पूरे हाउस में केकपाट को रख देगे, अब सब की राय हम लोग सुनेंगे, आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभी मत चिंता करिए। पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे कर रहा है, वो तो जो इधर-धर कर रहा है, और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आप तो बच चिंता करिए, उन लोगों के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आइस से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेग कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सबस्यादे आता है, तो का है का हम जुटे देखें, पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा, यंगर नहीं हो, हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिखोगे, और एक एक बात रखियेगा, बहु आपको में करबड़ी है, जान रहे हैं, जान बूझ कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है, जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे, मौई स्थियम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराथ चौधरी ने कहा, कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है, उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंतरी कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, ताद गया है, रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेगे, उसका क कुए मतलब है जितना गाली देनाहत कोई फरक नहीं पड़ता है। यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है, आटारास साल से मुखमंत्री हैं। जनता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनो युद्ध लड़ा है और तीनो युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बयान प बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिद्धे आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरों निकिति सिसी का भी अरे परिवार का इसमों सभी चातियों का है तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एवेलेबल से तो भी दे दिया जाएगा तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैकिया बहुत अच्छा हो गया मतलब है जिसका आप नाम ले रहे है उसके बाप कोई जट कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पार्टी बदला, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंड बंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिये आप बोल दिये था, आपको हम बता दिये आप उत्तो आपनी तो अछी अची आप दो पी जे upy कर रहा है इस़े version देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो और समझे आधे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो फोलिये ना हम value देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीद लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार्ट को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता कर देगे कर देखे बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कप्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सुदूपी योग कर रहा हूँ तो जो इधर दर कर रहा हूँ इसलिए अंडबंड पर्चार कर रहा है तो उसका कोई वैल्ईव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट अब देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिये आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आई इससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगे पूपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का इस टेटमेंटी सबस्जाद आता है तक आए का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज्यादा अखबार देख आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं जब एक बार आपक बहुत फाइदा होगा तो वो करें कि आप लोग कर बढ़िया है तो जेपी की जयनती पर आयुजित राच की इस समारों में शरकत करने पहुचे जम नतीश कुमार ने बीज़ेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीज़ेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे हरन है उसके बाप कोई जदक कों दिया हम न दिया ना उसकर उमर्वा कम था तो उसको कोँन बना दिये एमलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये अचम को छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतीय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाफ पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे थे और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदव काड में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अरे परिवार का बहुएं सभी चातियों का है सबका उसी समय पूरा का पूरा सब करके और आउस में भी रख दिया जाएगा सब Bemal. Speaking को दी दिया जाएगा एक एक तीज को रख देगे हम लोग तो इस लिए एक एक तिजवर को रख देगे हम लोग पिसे पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है जो हम भी मर्ज करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हम से आप अब मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये असरद उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये अउसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं? उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है. कोई सेंस नहीं है उस अपका देखेंगे उसकी चर्चा मत करिए. आप बोल दिये था, आपको हम बता दिये. आप उतो अपनी तो अच्छी-अच्छी आप तो बीजे पीजो कर रहा ह अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीज लोगों के सामने अभी नोपाटी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे, असाब की राय हम लोग सुनेंगे, आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को, वो उसी समय अभीमत चिंता करें। वो तो एक्शुली, देखिए, बात यह है कि आप लोगों तुम सुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कमजा कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे करस्त दूपियों कर रहा है, वो तो जो इधर दर कर रहा है, आइसलिए अंडबंड परचार कर रहा है, तो उसका कोई वै लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले ले लेगी, आइससे मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगा, आप पिता मंकरी, हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, वो लोग क्या-क्या बोलता ह हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बता देते हैं, कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्यादे आता है, तो काय का हम जुठे देखें, पहले आप जानते हैं, हम बच्पन से कितना ज़्यादा आखबार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया ह है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तब फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों, हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतन अपर नहीं देखते, आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया है, तो इतना बढ़िया है, तो इतना बार आपको जान बुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है, जो सबसे ज्यादा हम को गाली दे, वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराप चौधरी ने कहा, तो नितेश कुमार जितनी गाली दे, मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है, उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है जितना गाली देना देते रहें फ़रक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है आठारस साल से मुख मंत्री है जनता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाफ पइंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बया बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे आउस बाद आगे क्या करना है हम लोग करेंगे अब ही मर्द कुछ कुछी हम से बाद कर रहे हैं कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पोकस दिया है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया था अज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक पड़ी तो अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैलू देते हैं अभी चिंता मत करिये हम जो कुछ भी करेगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पूछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ म करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिल्ता करेंगे अज पाके राज चाहिए कि छेत्रे दर्लों को खतम कर लेंगे वो तो एक्शुली देखिए बाद यह है कि आप लोगों को तमसुरों से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंत लेगी और इससे मुक्ति होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगे अंड़ लोगों के उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कर उन्हों का स्टेट्मेंट की सब से आदे आ दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतन काई लोग का रहे हैं कि उनके घर पर खिंतू करने नहीं कि रहे हैं अपरों में कर बढ़िया है और जेपी की जैनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्याक्ष समराठ चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सिम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रद्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई पर्क नहीं बढ़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जट कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताध गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंडवंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रहे, कोई फरक नहीं पड़ता है, यह संकल्प है, यह बिहार की जनता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जनता ने तै कर लिया कि आपको उखाड़ कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाफ पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बयान बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको लाद आगे क्या करना है अब करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से बाच कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये आप उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिये, अब भोल दिये था आपको हम बटा दिये आप उत्तों अपणी तो बढ़ाईंगे अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ ने कहेंगे जाद लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप कुछ ही है हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे की लोगों के सामने अभी तो आ पर्टी का मिटिंग कर ले अब पूरे हाउस पे एक एक पाथ को रख देगे अधा सब की राय हम लोग सुनेंगे आउसके बात जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समयाभी मत चिंता करें। कर लिया है और कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए तो अगर वो निरने ले लेगी आई से मुक्ती होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगा अब किता मत करिए हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स् चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर म काई लोग कर रहे हैं कि उनके घर पर खिंसी करने नहीं है रविटांकर पकाद और काई लोग कर रहे हैं आप लोग कर बढ़िया है प्रदेश रद्याक्ष सम्राप चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई पर्क नहीं पड़ता है कि उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस देशिक का, तीनो युद्ध लड़ा है, और तीनो युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम क्या है और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवा में गईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं घर के और आउस में भी रख दिया जाएगा इजब्यार को दिया जाएगा हाउस में लोग रखेंगे तो इसलिए एक एक कीज़ को रख देगे हमको सब इसननी की खाना नामक करिए पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया, बहुत अच्छा हो गया, इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे, और उसको लाद आगे क्या करना है, हम लोग करेंगे, अभी मत कुछ कुछी है हम से. इसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, वो कोई साधारन है, उसके बाप कोई इजद कौन दिया, हम ने दिया ना, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये, इमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, और उसको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पार्टी बदला, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सेंस नहीं है, उसकी बात क्यूं करते ह उस शक्कर में है कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है, कोई सेंस नहीं है उस अब का देखें, उसकी चर्चा मत करिए, आप बोल दिये था आपको हम बता दिये, आप उस तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप बीजे पीजो कर रहा है, वह इसा ही देख रहा है, कि ऐ अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछ भी हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीज लोगों के सामने अभी पनोपाटी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पाप को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो करना है सरकार को वो उसी समयाभी मत चिल्ता कर देंगे कि रिजनल पार्टी को खतम कर देंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुन से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कब क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिता मत करिए आप तो मत चिता अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अप उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता है उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट जी सबसे ज़्याद आता है तक है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जीगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फाइदा होगा आप जिंता मत करिए आप लोग का रहे हैं कि उनके घर पर खिंती करने नहीं है रविजंकर पखाग और कई लोग का रहे हैं आप लोग का रहे हैं कि अपकर बढ़िया है और जेपी की जैनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जम नतीश कुमार ने बीज़ेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीज़ेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के ब्यांतपत पलेटवार करते वे बीज़ेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि निटीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर म ऐसे 18 साल से मुख मंत्री हैं जनता ने ताई कर लिया कर आपको उखाड़ कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाई एक किसी से मिल जाइं राहुल गांदी से मल जाई जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नितृत में आपको उखाड़ कर फेकना है। इसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बातशीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा तो इसी लिए एक एक चीजब को रख देंगे हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है अब ही मत कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये ए इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे है कि अंडम बोलें और कि मत्लब है कोई सेंस नहीं है उस सबके क्री चर्चा मत करिए आप बोल दिये था अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक चीद लोगों के सामने अभी तो नो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करिए क्या है चेत्रे पार्टी को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कप्प्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंड़ बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते है आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब चिता मत करिए भी वाचार करें हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे ज़या आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले अच्पन से कितना ज्यादा अखबार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर्न हो हम तो पु और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अध्यात समराच चौधरे पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के ब्यांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराच चौधरी ने कहा कि निशे कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर म तुटणु ए अठारा साल से मुक्व frankly हैं जंता ने तई कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालु जी से मिल जाई एक किसी से मिल जाई रहुल गांदी से मिल जाई जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतीय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम क्या है। और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं। अरे परिवार का सभी चाथी मुझा है। तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा। तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों रखेंगे। इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे। आउस को आगे क्या करना है। अब ही मर्ज करके हम लोग करेंगे। सब्सक्राइब करेंगे। इसका आप नाम ले रहे हैं। वो कोई साधारन है। उसके बाप को इजत कौन दिया। अहीं तो को राइन शाधारन वो मर्वात कम था। तो उसको कॉन बना दिय। मत्री इसके पिता जी बना दिये। वरके 262 क कहकं चैप करेंगे कहां s grown look चैपomy पाटी बेदला। उसका कोई मतलब है। कोई पाटी सबरी स्वाब सबुए्छी नहीं नहीं है। उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका देखे उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उस तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जालिजिये सब चीज हम दोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत कुछ ही हम से हम अभी कुछ नहुःग कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने, अभी नौटाटी का पीटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे, असाब की राय हम लोग सुनेंगे, आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभीमत चिंता करें। वो तो एक्शुली, देखिए, बात यह है कि आप लोगों तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे कर संदूपियोग कर रहा है, वो तो जो इधर दर कर रहा है, आइसलिए अंडबंड परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल काव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आइससे मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगा, आप पिता मत करें, हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, वो लोग क्या- पहले आप जानते हैं, हम बच्पन से कितना ज़्यादा आख़बार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़ अपरों में कर बढ़ी हैं, हम बढ़ी हैं, हम बढ़ी हैं, और जेपी की जहनते पर आयुजित राज की समारों में शर्कत करने पहुंचे, जमनतीश कुमार ने बीज़ेपी प्रदिश अद्यात समराफ चौदरे पर जम करने शाना साधा, का आप बीज़पी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बैंतपत पलेटवार करते वी बीज़पी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा ये नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं बढ़ता है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है ये संकल्प है ये बिहार की जनता का संकल्प है आठारा साल से मुखमंत्री है जनता ने तय कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराग जोधरी के परट्वाप पर जेडियो प्रवक्ता नीरजकुमार ने निशाना साधा है आमदवाड में कैदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाषा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का सभी चातियों का है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एवे लेवल से को भी दी दिया जाएगा एक एक चीज़ को लोग आनेगे करेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पूकस दिया है इसका कोई मतलब है इसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे कि अंडब बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस फिर जो करिये आप बोल दीए था आपको हम बता दिये अब वो तो अपनी तो अच्छी आपकों पीजे पी और रहा है अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछ ही हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी नो पाटी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे सब की राय हम लोग सुनेंगे और उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करेंगे क्या चेत्रे पार्टी को समाफ कर देंगे कि चेत्रे दलों को खतम कर देंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुल से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निर्ने ले लेगी आई से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं उन लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सबसे दे आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नही जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फायदा होगा आप से आप जिन्ता मत करिये और जेपी की जयनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम्द के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर म है 18 साल से मुख मंत्री है जंता ने तय कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जंता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम क्या है। और साथी साथ इस बात का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं। अरे परिवार का सभी चातियों का है तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा। इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों रखेंगे। तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे। हम आउस में रखेंगे। आगे क्या करना है तो भी मर्द करके हम लोग करेंगे। अभी मत कुछ कुछी हमसे। अब हमसे। लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समय करन पर जादा पोकस दिया है। उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है। उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया ना। और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये। एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये। और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये। और उसको छोड़ करके गया थाज गया है। रोज पाठी बदला है। कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिए, आप बोल दिये था, आपको हम बता दिये, आप तो अपनी तो अच्छी अच्छी, आप तो लोगों को बना दिया है अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आप उसके बाद जो अब तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडब अंडब परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं अज जनता का जो हालत है तो अगर वो न दिरने ले लेगी आई इससे मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब लोगों के उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कर उन्हों का स्टेट्मेंट ही सब देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब आप लोग कर रहे हैं कि उनके घर पर खिंतू करने नहीं देखते और आप लोग कर रहे हैं आप लोग कर बढ़िया है प्रदेश रध्यक्ष सम्राप चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है कोई पार्टी नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं जितना गाली देना देते रही कोई फ़रक नहीं पड़ता है यह संकल्प यह बिहार की जनता का संकल्प 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया कर लिया कि आपको उखाड़कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए, किसी से मिल जाईए, राहुल गांदी से मिल जाईए, जनता जब संकल्प ले चुकी है, भारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनो युद्ध लड़ा है और तीनो युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के है। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्या आपको लिए चलते है सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ ही हमसे कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पोकस दिया है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे कोई सेंस नहीं है उस अपका देखो कि चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उत तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी नो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समयाभी मत चिंता करेंगे क्या है चेत्रे पार्टी को खतम करना है वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कप्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते है आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निर्ने ले लेगी आईस से मुक्ति होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगे अगरिए उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंटी सब से जादे आता है तो काय का हम जूट्टे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज़्यादा आखवार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लो जान बुझ कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है तो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीज़ेपी प्रदेश रध्याक्ष सम्राप चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताध गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है आठारा साल से मुखमंत्री है जंता ने तै कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परटवाप पर जेडियो प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है आमदवाद में कैदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाषा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का सभी चातियों का है गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा एक पार्टी ओं के साथ मिल करके हम लोगों ने पाय किया बहुत अच्छा हो गया कि इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है तब भी मर्ज करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जद कौन दिया हम न दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पार्टी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करि आप बौल दिये था आपको हम बता दिये ऐसी तुट पर लोगों को बना दिया है आप अभी चिंता मत करिये हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जात लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, देखे एक जीर लोगों के सामने, अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे, अब सब की राय हम लोग सुनेंगे, हाउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभी मत चिल्ता करिए, अब कर देगे, अब कर देगे, अब कर देगे, अब लोगों को दंसुन से कहा रहे है, कि पूरे मीडिया पर कप्द्या कर लिया है, अब कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है, वो तो जो इधर-धर कर रहा है, अब इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैलिव नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आ अब इससे मुक्ती होगा, तो देश वहुत आगे बढ़ेगा, अब किता मत करिए, हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, वो लोग क्या-क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बता देते हैं, कि आज कल उननों का स्टेट्मेंट ही आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते हैं, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा, यंगर्न हो, हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं, जब एक आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिखोगे, और एक एक बात रखियेगा, बहुत पायदा होगा अपसे, आप जिन्ता मत करिए। आजकी इस समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं हूँ कोई साधारण है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देनाच देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जन्ता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तै कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाइए किसी से मिल जाइए राहुल गांदी से मिल जाइए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम क्या है। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराट जोथरी के परटवाप पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के कालखंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत कर रहे हैं सिध्य आपको लिए चलते हैं अपने जीवन के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे आउस को आगे क्या करना है अब ही मर्ज करेंगे अब ही मर्ज कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है उसका का देखे, उसकी चर्चा मत करिए, आप बोल दिये था आपको हम बता दिये, आप उस तो अपनी तो अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैलू देते हैं हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हमक्स नहीं करेंगे झालिजीये सब चीज हम लोग हाउसपे रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, देखे एक चीज लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए, आप पूरे हाउस में केक पार को रख देगे, आप सब की राय हम लोग सुनेंगे, आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी सम कर देगे, आप लोगों को तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम्जा कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे कर सदूपियों कर रहा है, वो तो जो इधर-धर कर रहा है, और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, अब तो हम उन कोई स्टेट्मेंट पर देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आप तो बत चिंता करिए, उन लोग के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, अज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेग कि आई से मुक्ति होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगा, आप चिंता मत करिए, हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, उन लोग क्या क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बता देते हैं, कि आज कल उननों का स्टेटमेंट ही सब जादे आता है, तो काय का हम जुठे देखें? पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उस से मुक्ति मिल जाएगी, तो फ बात रखिएगा बहुत फायदा हुगा आप जिंता मत करिए आप रों कर बढ़ी हैं और जेपी की जेन्दी पर आयुजेत राज की इस दमारों में शरकत करने पहुंचे जिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी ने कहा कि निटेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर म आठारा साल से मुखमंत्री है जनता ने तय कर लिया का आपको उखाड़ कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनो युद्ध लड़ा है और तीनो युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के है। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अपने जीवन के साथ मिल करके हम लोगों ने रताय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे आउस बाद आगे क्या करना है सब भी मर्द करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंड बंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है उसका देखे, उसकी चर्चा मत करिए, आप बोल दिये था आपको हम बता दिये, आप उस तो अपनी तो अच्छी अच कर देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं करेंगे हम जो कुछ मी करेंगे पहले आउस में रखेंगे अभी आप कुछ नहीं कहेंगे सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पूछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो क कर देंगे कि आप लोगों को तुम सुन से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम्जा कर लिया है और कोई सरकार के पैसे कर संदूपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते है आप चिंता मत करिए आप तो बत चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं अज जनता का जो हालत है तो अगर वो न दिरने ले लेगी आई इससे मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा तो लोगों के उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेट्मेंट की सब जादे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा आखबार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तो फिर देख कियेगा बहुत फाइदा होगा तो वो करें कि आप जिन्ता मत करिए तो अपरों में कर बढ़ी है तो अपरों में कर बढ़ी है और जेपी की जेंदी पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे पिस्यम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बैंतपत पलेटवार करते वे इज़ाख कौन दिया हमने डीएन। उसका उमरवाँ कम था तो उसको कौन बना दीए एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिए अश्रवच उननको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिए जो छो ड़करकए गया ताज रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही, कोई फरक नहीं पड़ता है, यह संकल्प है, यह बिहार की जनता का संकल्प है, 18 साल से मुख मंत्री है, जनता ने तई कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है, और लालू जी से मिल जाइए, किसी से मिल जाइए, राहूल गांधी से मिल जनता जब संकल्प ले चुकी है, बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है, नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है, नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे, जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे, तीनो यु कि भारतिय जनता पाटी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है, जो अज्यानी है, राजनीत का महामुर्ख है, भाशाई रूप से लंपट है, और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ, कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में, जेल यात्रा में आम वाद में रहे हैं, आमद वाद में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है, जो उनकी भाशा निकली है, और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें, सिध्य आपको लिए चलते हैं, अब सब लोगों को जो भी किया गया है, आरे परि दिया जाएगा, सब एवे लेवेल से कुभी दिया जाएगा, एक एक चीज़ को लोग आनेगे, आउस में हम लोगों रखेंगे, तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे, हम लोगों को सबसे पहले हम आउस में रखेंगे, आउस को आगे क्या करना है, जो हम लोगों को आपके भी मर्स करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछिया हमसे इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत्काउन दिया हम ने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसके उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंज नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर में है कि अंडब बोलें इंगे उसका कोई मतलब है पोई सेंस नहीं है उस अपका देखें उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उतो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है यह न वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है तो उसी अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभ लोग सुनेंगे और उसके बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करेंगे कि पूरे मीडिया पर कमजा कर लिया है और कोई सरकार के पैसे करस्त दुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिता मत करिए आप तो बच चिता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाओ में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आई से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अ हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं उन लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्यादे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं हम बच्पन से कितना सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर्न हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर म मुका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिख होगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फायदा होगा तो वो करें कि आप लोग कर बढ़िये हैं और जेपी की जहनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अध्यक समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं बढ़ता है उसका कोई मतलब है जिसके आप नाम ले रहे हैं हूँ कोई साधारन थह उसके बाप कई जप कौन दिया हम नहीं दिया आ उनको फोरस कोमरंवा कम था तो उसको कौन बना दिये मल्या-मंत्री इसके पिताजीं बना दिये और उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया थाज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रहे कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की झनता का संकल्फ है 18 साल से मुक्मंत्री है जंता ने तई कर लिया है कि आपको उखाड़ कर फेक देना है और लालु जी से मिल जाईए किसी से मिल जाए राहूल गांधी से मिल जाए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाफ पइंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बया बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का जिसमें सभी चातिवों का है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और आउस में भी रख दिया जाएगा इस लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोग रख देगे हैं एक वार सोही पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया, बहुत अच्छा हो गया, इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे, और उसको आगे क्या करना है, सब भी मर्ज करके हम लोग करेंगे, अब ही मत कुछ कुछी हम से. इसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, वो कोई साधारन है, उसके बाप को इजद कौन दिया, हम ने दिया ना, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये? इमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, और उसको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये? और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिए, आ अब तो आपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तुरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिये हम जो कुछछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजीए, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछिए हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, देख एक चीज लोगों के सामने, अभी अनो पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे, असाब की राय हम लोग सुन करेंगे, आउसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभी मत चिल्ता करेंगे। पूरे मीडिया पर कब्चा कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है, वो तो जो इधर-धर कर रहा है, और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिए, आप तो बत चिंता करिए, उन लोग के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, अज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आइस से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगे, आप चिंता मत करिए, उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, वो लोग क्या-क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बता देते हैं, कि आज कल उन्नों का स्टेटमेंट की सब से जदे आता है, तो का है का हम जुटे देखें, पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा आखबार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया तो फाईदा हुगा अप से आफो में गाभई एंगा करने हैं, तो फिर जब रोग का रहे हैं, बच्पन से कितना बढ़िया है, यृज को बढ़िया है का आप बीज़पी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के ब्यांतपत पलटवार करते वी बीज़पी प्रदेश रध्यक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई पर कम था तो उसको कौन बना दिए एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिए और उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिए और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बा कि जनता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तई कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाइए किसी से मिल जाइए राहुल गांदी से मिल जाइए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड क प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है सद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महा मुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कुमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का जिसमें सभी चातियों का है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एबे लेबल से को भी दिया जाएगा तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देंगे हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखे किया बहुत अच्छा हो गया इसको सब से पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है जो हम लोग करेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी है हमसे इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं हूँ कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया था आज गया है रोज पार्टी बदल संक उसकाा कोई मतलब है कोई पार्टी नीएंच कोई S89 नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं। उस शक्र में है कि 44 मतलाविन विशाहिं पारफोस्क होजडिये लेस कोने मितलब और शिर्शा मतलब है। अब आप चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस पे रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक चीज लोगों के सामने अभी नौ पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउसके बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करेंगे पर कमजा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखने नहीं जाते आप चिंता मत क करिए उन लोग के चाने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अपको पता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे ज़या आता है तक आए का हम जुटे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज्यादा अखबार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देख आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत पाइदा होगा तो वो करें कि अपरों में कर बढ़िया है और जेपी की जहनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सिम के ब्यांतपत पलेटवार करते वे बीजेप प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवाग कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक से मुखमंत्री हैं जनता ने तय कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाइए किसी से मिल जाइए राहुल गांदी से मिल जाइए जनता जब संकल्प ले चुकी है भारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार पिता जी हाप पैंट पेहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश द्यक्ष समराद जोथरी के परेटवा पर जेडियो प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है। आमदवाद में कईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाषा निकली है। सब एक एक चीज को रख देगे हम लोगों रखेंगे तो इसलिए एक एक चीज को रख देगे हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है। सब्सक्राइब करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से। सब्सक्राइब करेंगे लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पोकस दिया है। इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है। उसके बाप को इजटकान दिया हम ने दिया अँष्काद उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये। एमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, असके उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पार्टी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते उस शक्कर में है कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका देखिए उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उस तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लीजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीज लोगों के सामने अभी तो नो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे, असाब की राय हम लोग सुनेंगे, आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को, वो उसी समय अभीमत चिंता करें। वो तो एक्शुली, देखिए, बात यह है कि आप लोगों तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया परकम्जा कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियो कर रहा है, वो तो जो इधर-धर कर रहा है, और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आप तो बत चिंता करिए, उन लोगों के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, आज जनता क का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आई इससे मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगे, आप चिंता मत करिए, उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, उन लोग क्या क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बता देत कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्यादे आता है, तो का है का हम जुठे देखें, पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों, हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिखोगे, और एक एक बात रखियेगा, बहुत फाइदा होगा, तो वो करने कि आप लोग कर बढ़िया है, आप लोग कर बढ़िया है, और जेपी की जहनती पर आयुजित राचकी जमारों में शरकत करने पहुचे, जिमनतीश कुमार ने, बीजेपी प्रदेश अद्यात समराठ चोधरी पर जम करने शाना साधा, का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है, जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे, वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चोधरी ने कहा, ति नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे परक नहीं बढ़ता है। कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ जोधरी के परटवापर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है। कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसी को प्रदेश रध्यक्ष बना दिया है, जो अज्ञानी है, राजनीत का महामुर्ख है, भाशाई रूप से लंपट है, और साथी साथ, इस बात का एहसास हुआ, कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में, जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं, आमदवाद में कईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है, जो उनकी भाशा निकली है। और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें, सिध्य आपको लिए चलते हैं। तब इसके प्रवाद में रहे हैं, आपको लिए प्रवाद में रहे हैं। इसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, वो कोई साधारन है। उसके बाप कोई जत कौन दिया, हम ने दिया ना। और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये। इमेलिया मंतरी, इसके पिता जी बना दिये। अश्यद उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंतरी कहां बना दिये। और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है। रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है। कोई पाटी नहीं, उसका कोई सेंस नहीं है। कोई सेंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिए। आप बोल दिये था, आपको हम बता दिये। आप तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है। वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है। तो उसी तुराइके लोगों को बना दिया है। तो छोडिये ना हम भैल्यू देते हैं। अब आप अभी चिन्ता मत करिए। हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे। अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे। जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस पे रखेंगे अभी आप मत पुछी है हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी नौ पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस पे एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करेंगे आज पाके राष्ट रख कहा है कि रीजनल पार्टी को कटम कर देगे वो खुदे कटम हो जाएंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगों को तमसुल से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कमजा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंड़ बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते है आप चिंता मत करिए आप तो बत चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब किता मत करिए हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं उन लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का इस स्टीट्मेंट ही सबसे उत मैं आता है तो काह कए हम झूठ्ठे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज़्यादा अखबार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम त अपरों में कर बढ़ी है और जेपी की जयनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा ये नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर म है Legkin 18 साल से मुखमंत्री आ है जंता ने टइकर लिया है को अपको उखाड कर फ्यक देना है और लालू जी से मिल जाए किसी से मिल जाइए राहुल प्र ustedes की यह भारतिय जंता पाठी के निप्रित में आपको उखाड कर प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं आमदवाड में गईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस मिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का जिसमें सभी चाति रूप का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों रखेंगे तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों को सबसे पहले हम आउस में रखेंगे सब्सक्राइब करेंगे अभी मत कुछ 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 है हमसे कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समय करण बना दिया यालव का जो है जाला पोकस दिया है वह कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वह कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे है कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उसका का देखें कि चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप सो P.J.P. लो कर रहा है तो यह न वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समगे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भाइलू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजीए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी नो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक बात को रख देगे सब की राय हम लोग सुनेंगे और उसके बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करें क्या है क्या है चेत्रे पार्टी को खत्म कर देगे खुदे कतल हो जाएंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगों को समसुल से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कमजा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्दुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंड़ बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा आप चिंता मत करिए वह उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे ज़्यादे आता है तो काह का हम जुठे देखें पहले आप जानत हम बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते हैं आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नह जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिख होगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा होगा आप से आप लोग कर बढ़िये हैं जहनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सिम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर मे है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है आठारा साल से मुख मंत्री है जंता ने तै कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जंता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है। नितीज कुमार जी हाब पईंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहा है। जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में आमदवाद में गैदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बादशीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरो लिक्ति सिसी का भी अरे परिवार का निकली हो असी समय पूरा का पूरा सब गरके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एबेलेबल से को फिर दी दिया जाएगा एक एक चीज़को लोग आने गे हैं हाउस में हम लोग रखेंगे तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देंगे हम लोगों को सबसे पहले हम आउस में रखेंगे करेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ है कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समय करण को जाना फोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया था आज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर मे कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उतो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है ये न वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आद अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक चीज लोगों के सामने उसके बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करें। कब्जा कर लिया है और कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत क करिए उन लोग के चाने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं अज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आई से मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब चिता मत करिए हम उन लोगों के लेटमेंट की सबस्यादे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाए और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा हुगा आप से आप जिन्ता मत करिये हैं प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी ने कहा कि निशाना जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्क साल से मुख मंत्री हैं जंता ने टाय कर लिया कि आपको उखाड़कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाई découvrir कि जंता जब संकल्प ले चुकी है बहरतिय संता पाटी के नेट्रित में आपको उखाड़कर फेकना साइन नितीज कुमार जी मेरे पिता पिता जी से 20 साल चोटे हैं नितीश कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश सद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं आमदवाद में कैदियों का उसी रूप से बैभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब को जो भी किया गया है आण उनकी जिसी का भी अरे परिवार का दिसमे सभी चांजी उखा है उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा साब एबे लेबल सीपी दी दिया जाएगा इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखेंगे बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है जो उसको भी मर्ज करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हम से लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समिकरण पर जादा पोकस दिया है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पार्टी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंड बंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करि है आप बोले देख रहा है कि ऐसा है लोगों को कहो जो जो समझे हादे हम अब आप अभी चिंता मत करिए, हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे, अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जालीजिए, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछी हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, देख एक चीज लोगों के सामने, अ पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे और सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिगे पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे करस्दुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडब-णडब परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेक्टमेंट देखरे नहीं जाते है आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब चिता मत करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे ज़या आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्प जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहीं हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा ह तो वो करें कि आपरों में कर बढ़िया है और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात समरार चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम्र के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्क साल से मुकामंतृ है जनता ने तैक कर लिया कर आपको उखाड़ कर फ्यक देना है अर लालू जी से मिल जाए ये किसी से मिल जाए राहुल गांदी से मिल जाए जनता जब संकल'T ले चुकी है बहुर्त्य जनता पाटी के नेत्रित में आपको उखाड़ कर फेकra और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जौथरी के परटवापर जेडियु प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है कि भार्तिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है, राजनीत का महामुर्ख है, भाशाई रुप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं, आमदवाड में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें, सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है, आरोनिति सिसी का भी, अरे परिवार का जिसमें सभी चातियों का है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा जावे बेमेल से कोई दिया जाएगा एक एक चीज को लोग दानेंगे, हाउस में लोग रखेंगे तो इसलिए एक एक चीज को रख देगे हाउस में रखेंगे, आपके परिया है अहक्ता लाम करिए करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ ही हमसे कि लालू यादव के दबाव में आपने इमवाई का समिकरन पर जादा पूकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हमने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे कि अंड़ बंड़ बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उससे लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तुरह के लोगों को बना दिया है अब आप अभी चिनता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिये सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पूछी है हम से हम अभी कुछ निंग कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी नोपाटी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेगे आउस के बाद जो सब्सक्राइब करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिल्ता करेंगे अब करेंगे अब कर देखेंगे अब लोगों को सब्सक्राइब कर देंगे कि पूरे मीडिया पर कप्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट अब देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो निरने ले लेगी आई इससे मुक्ति होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगे अंगे उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता है हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कल उन्नों का स्टेट्मेंट जी सबसे दे आता है तकाय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं हम बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते हैं आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया प्रदेश अद्याद समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीज़पी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे मुईस्तियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीज़पी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है 18 साल से मुकमंत्री है जनता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालु जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे हैं। भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में आमदवाद में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बातशीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरोल कि सिसी का भी अरे परिवार का जिसमें सभी चाति लोग का है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एवे लेबल से को भी दी दिया जाएगा तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे और उसको लाद आगे क्या करना है करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछ है हमसे कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समय करण पर जाना फोकस दिया है इसका कोई मतलब है इसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया था आज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक पड़ी तो अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है जो इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समगे आदे हमको करिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिये हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिये सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हमसे हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने भी पमनो पाटी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पाट को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे अब उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता कर देगे कर देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुन से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कब क्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट अब देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या भोलता है उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का पड़िए सब ज़्याद्या आता है तो काहिका कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग और जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और देखेंगे बात रखिएगा बहुत फाइदा होगा आपको में कर बढ़िया है और जेपी की जहनते पर आयुजेत राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम्र के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी ने कहा ते निशे कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर म आठारा साल से मुख मंत्री है जनता ने तै कर लिया कि आपको उखाड़ कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्फ ले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्याक्ष समराट जोधरी के परटवापटर जेडियो प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना असाधा है। कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवा में गईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब इसके हैं को जो भी किया गया है रूल इक बीजी काभी अरे परिवार करें MALE हभी चाति में हुचा है तो सब का उसी समय पूरा का फुरा सब गरके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब वे लेमल से कुल दे दिया जाएगा लोग रखेंगे, तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देंगे, हम लोग तो इसके लाम करिए, एक वार समीज पार्टियों के साथ मिल करके, हम लोगों ने रखेंगे, बहुत अच्छा हो गया, इसको सब से पहले हम हाउस में रखेंगे, और उसको लाद आगे क्या करना है, ल करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछ ही हमसे कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समय करण पर जाना फोकस दिया है कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर म आप तो आपनी तो अच्छी अच्छी आप तो BJP जो कर रहा है वोईसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैलू देते हैं अब आप अभी चिन्ता मत करिये हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे, अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जान लिजिए, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछी है हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, एक एक चीज लोगों के सामने, अभी तो नो पाटी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता कर देंगे कि आज पाके राष्ट कर देंगे कि रीजनल पार्टी को खतम कर देंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्त दूपियोग कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेक्टमेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब तक तमकरिए आप उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट थी सबस्यादे आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्प जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर न हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा आपरों में करबड़ी है कि मुझे कोई पर्क नहीं बढ़ता है उसका कोई मतलब है जिसके आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताध गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर मे है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जंता ने तय कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जंता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाफ पइंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बया बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरोल इक सिसी का भी अरे परिवार का जिसमें सभी चाती मुझा है उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एवे लेवल से दिया जाएगा तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको लाद आगे क्या करना है जो हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से करें अइसका कोई मतलब है इसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारण है उसके बाप कोい इज़क कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमर्वा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक आप तो आपनी तो अच्छी-च्छी आप तो BJP जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम value देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे, अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जान लिजिए, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछ ही हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, एक एक चीज लोगों के सामने, अभी तो आम पाटी का मिटिंग क अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे हाउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करें क्या चेत्रे पार्टी को समाफ कर देंगे कि चेत्रे द्रीजनल पार्टी को खतम कर देंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कब क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिए आप मत चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा पर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ठी सबसे ज़्याद आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज्यादा अख़बार दे लिखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग और जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फाइदा होगा आप से आप लोग कर बढ़िये हैं जित राजकी समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी ने कहा कि नतीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे जितना गाली देना देते रहें कोई फर्क नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प आठारइस साल से मुख मंंत्री हैं जंता ने तै कर लिएक आपको उखाड़कर फेक देना ह। विखी देना है से रालू जी से मिल जाए यह और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदीश रद्यक्ष समनात जोधरी के परटवाप पर जेडियो प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है आमदवाड में कईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाषा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरोल इक इसलिए पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एवे लेवल से तो भी दी दिया जाएगा तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने टै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समीकरण पर जाना फोकस दिया है वह कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वह कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हमने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज प कोई पाटि नहीं औसका कोई शेट नहीं है उसकी बात क्यूँ करते हैं कि अभिज्य तो अच्छी आयुक गती है अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछ ही हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने भी तो नो पाटी का मिटिंग कर ले अब पूरे हाउस में एक एक पाट को रख देगे और सब की राय हम लोग सुनेंगे और उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिल्ता करें क्या चेत्रे पार्टी को समाफ कर देंगे कि चेत्रे द्रीजनल पार्टी को खतम कर देंगे और तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तंसुनों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कब क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट अब देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं जनता का जो हालत है तो अगर वो निर्ने ले लेगी आप इससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सबस्यादे आता है तक है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज्याद सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग और जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर जेपी की जहनती पर आयुजेत राच की इस समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राठ चौधरी पर जम करने शाना साधा का बीजेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राठ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई पर्क नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर मे है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जंता ने तय कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जंता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाप पइंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनो युद्ध लड़ा है और तीनो युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राट जोथरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है। जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं। आमदवाड में कैदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाषा निकली है। परके और हाउस में भी रख दिया जाएगा। इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे। पर्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने रख किया। बहुत अच्छा हो गया। इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे। और उसको आगे क्या करना है। हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी हमसे। कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पोकस दिया है। इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं। हूँ कोई साधारन है। उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया ना। और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये। इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये। और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये। और उसको छोड़ करके गया था अज गया है। रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है। बता दिए अब अपण को बना दिया है लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैलू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करेंगे हम जो कुछ मी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे जालेजीए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछ ही हम से हम अभी तो पाथि का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करें क्या चेत्रे पार्टी को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुन से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कप्प्या कर लिया है अग कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिता मत करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं जन्ता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आ इससे मुक्ती होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगा उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेट्मेंट भी सब से दे आता है तक है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज्यादा आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग और जान रहे हैं जब एक बार आप लोग पर जान बूझ कर दिना रहे हैं जब लोग और जेपी की जैनती पर आयुजित राच की समारों में शरकत करने पहुंचे जिमनतीश कुमार ने बीज़ेपी प्रदेश अध्यात समराठ चोधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीज़ेपी जान बूझ कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीज़ेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चोधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक 18 साल से मुखमंत्री है जनता ने तय कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुम और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राथ जौधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्रति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस मिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है सब भी मर्ज करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समय करण पर जाना पोकस दिया है कोई मतलब है इसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंड बंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिये, आ अब तो आपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं संत सम Ale Sehrbaar परते हैं अभी है। अब आप अभी सिंता मत करिए थे करेंगे पहले हाउस में रखेंगी है अभी हम कुछे हमें में हाउस में रखेंगत युदि सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मतपुछी हैं हमके अभी कुछ निकाएंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में केक पार को रख देगे, अब सब की राय हम लोग सुनेंगे, हाउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभी मत चिंता करिए। अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए। अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आई से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगे। आप चिता मत करिए। अब उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, वो लोग क्या क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, आपको हम बता देते हैं, कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सबस्यादे आता है, तो का है का हम जुठे देखें? पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा आखवार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया बहुत फाइदा हुगा। शाना साधा का आप बीज़पी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बैंतपत पलेटवार करते वे बीज़पी प्रदेश रध्यक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितेश कुमार जितनी गाली दे मु करवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं है उसकी बात क्यूं कर पूलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प यह बिहार की जनता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जनता ने तय कर लिया का आपको उखाड़कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाए किसी से मिल जाए राहुल ग मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीश कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बयान पर बीजेपी प जो अज्यानी है, राजनीत का महामुर्ख है, भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है अब ही मर्ज करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिए, आप बोल दिये था, आपको हम बता दिये, आप तो अपनी तो अच्छी अच्छी, आप तो तिशोदीरा के मिएगगे हो अब चिंता मत करेंगे हम जो कुछ भी करेंगे, पहले हाॉस में रखेंगे, अभीहाफ की कर लिए अब पूरे हाउस में एक पाप को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिए कर लिए कि पूरे मीडिया पर कप्या कर लिया है अब कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते है आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब चिता मत करिए हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सबस्यादे आता है तो काई का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम उस दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तर फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और देखे एक बात रखिएगा बहुत फायदा होगा अपसे आप जिल्ता मत करिये हैं आप लोग कर बढ़िया है और जेपी की जेंदे पर आयुजित राच्किये समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजे बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया ना उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मत कि जितना गाली देना देते रही, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यह संकल्प है, यह बिहार की जंता का संकल्प भ exist надо, 18 साल से मुखमंत्री जंता निंटा पाडी के दिय आप को उखाड़ कर फेकере देना है। और लालू जी से मिल जाईए, किसी से मिल जाईए, राहूल गांदी से मिल जाईए, जनता जब संकल्प ले चुकी है, बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है, नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है, नितीज कुमार जी हाफ पैंट प काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राथ जौतरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवा में गईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बातशीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं ुआज़ों को जो ही किया गया है आर अला इस सिसी का लोग कर अने अरे परिवार का पूरा का फुरा सब गर के और हाउस में भीरक दिया जाएगा सब एने लेवल से को भीरदिया जाएगा मैं या यह एक ऐक चीज़ओं करिये पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने टाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है तो भी मर्ज करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पार्टी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करि आप बोल दिए था आपको हम बता दिए आप उसी तरह के लोगों को बना दिया है टो जोड़िये ना हम भैलू देते हैं हैं जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे आप पूरे हाउस में रखेंगे असाद की राय हम लोग सुनेगे आउसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिए परकमजा कर लिया है और कोई सरकार के पैसे कर सदूपियों कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट लिए देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करि है उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं अज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आई से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब जिता मत करिए हम उन लोगों के उपर सबसे आदे आता है तो का है का हम जुटे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर द कियेगा बहुत फाइदा हुगा तो वो करें कि आप जिस्ता मत करिए तो अपरों में कर बढ़ी है तो अपरों में कर बढ़ी है और जेपी की जहनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे स्यमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं स्यम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प् परक नहीं बढ़ता है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते उस शक्कर में है कि अटमंड बन बोलेंगे उसका को मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पढ़ता है संकल्प है ये बिहार की जनता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जनता ने तै कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाइए किसी से मिल जाइए राहुल गांदी से मिल जाइए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिये जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है सद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं आमदवाड में कैदियों का उसी रूप से ब् आशा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का जिसमें सभी चातियों का है तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एवे लेमिल से को भी दी दिया जाएगा हम लोग रखेंगे तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देंगे हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखेंगे बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ है कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समय करण पर जाला पोकस दिया है वह कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं उसके बाप को इजट उन दिया हमने दिया न अ उसका मरवा कम था तो उसको कौन बना दिये मेलिया मन्तरू इसके पिता जी बना उसका नुज नहीं है। उसका कोई सिंस नहीं है। BM करते हैं। कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका देखें उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उतो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है तो इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समगे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउ अभी आप मत पूछी हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ में करना है सरकार को वो उसी समयाभी कि मत चिंता करेंगे अज पाके राष्ट को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तंसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम्जा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्दुपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखने नहीं जाते आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता कर है उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा आप चिता मत करिए भाचार करें ले लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता है हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे ज़या आता है तो काय का हम जुठे देखें पहले आप जा जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहीं हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा ह तो वो करने के आप लोग कर रहे हैं और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात समरार चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे मुईस्तियम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समरार चौधरी ने कहा अउसका दुनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया थाज गया है रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यूं करते हैं? उस शक्र में है कि अंडबंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है. जितना गाली देना देते रही है कोई फरक नहीं पड़ता है संगलप यह बिहार की जनता का संगलप Nieto ने तय कर लिया कि आपको उखाड कर फिएक देना है यह लालू जी से मिल जाइए किसी से मिल जाइए राहूल Гांदी से मिल जाइए जनता जब संकलप ले आप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बात का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं आमदवाड में गैदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा हाउस में लोग रखेंगे तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोग के कि लामन करिए पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया, बहुत अच्छा हो गया, इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे, और उसको लाद आगे क्या करना है, अब भी मर्ज करके हम लोग करेंगे, अब ही मत कुछ कुछी है हम से. इसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, वो कोई साधारन है, उसके बाप को इजद कौन दिया, हम ने दिया ना, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये, इमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, और उसको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पाटी बदला, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सेंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उ बन्ड बन्ड बोलें इसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका देखें कि चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उतो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पीजू कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो अभी चिंता मत करिये हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जाले जीए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी मत पुछी है हम से, हम अभी कुछ निंग कहेंगे, देख एक चीज लोगों के सामने, अभी पमनोपाटी का मिटिंग कर ले, अब पूरे हाउस में एक एक बात को रख देगे, असाब की राय हम लोग सुनेंगे, हाउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभ अब तो हम उन दोगों का कोई स्टेट्मेंट अब देखरे नहीं जाते हैं, आप जितना मत करिएए आप तो बच चिता करिए, उन लोग के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आईस से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगा, आप चि आप लोग इतना बढ़िया होगे, यंगर नहीं हो, हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिख होगे, और एक एक बात रखियेगा, बहुत फाइदा होगा, तो आप लोग कर बढ़िया है, तो आप लोग कर बढ़िया है, और जेपी की जयंति पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे, जिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराथ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि निशे कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये जितना गाली देना देते रही फेरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जंता पाटी के नित्र का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में में गईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब दोगों को जो भी किया गया है और आरोल इक तिसी की का भी अरे परिवार काुणे है सभी चातनी ने उस्चाहएं और उसी समय पूरा का पूरा सब औरके और आऊस में भी रख तिया जाएगा तो इसलिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी हमसे लालू यादव के दबाव में आपने इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमलीय मंत्री इसके पिताजी बना दिये और उसको छोड करके आया हम उसको मंत्री ना दिया और आज गया है रोज पाटी बन ला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात किूं करते हैं उस शखकर में है कि अंड बंड बोलें परसना कोई चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको बता दिये आप तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं ज़े दिया दराश कि रहा है ओभल आप अभी चुन्ता मत रहें हम जो कुछ भी Κरेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको वं कुछ नहीं कहेंगे जालीजिये सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक चीज़ लोगों के सामने अभी तुमनों पार्टी का मिटिंग कर ले अब पूरे हाउस में एक पार को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे हाउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करें क्या है चेत्रे पार्टी को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कब क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियो कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा वो लोग क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते है और आपको उम बता देते आज काल उनों का स्टेटमेंट ही सबसे ओने आता है तो काल है का हम जुठे देखे पहले आप जानते हैं हम बच्पन से कितना ज़्यादा आखवार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फाइदा होगा आप जिल्ता मत करिए और जेपी की जयनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश द्यात समराठ चौधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम्द के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्कर म Crưởng have 18 से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया का आपको उखाड़ कर फेक देना है यह लालू जी से मिल जाई है किसी से मिल जाई है राईफल गांधी से मिल जाई है जनता जब संकल्प ले चुकी है बार्तिय जनता पाटी के नेतरित प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं आमदवाड में कैदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का सभी चातियों का है तो सब का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से कह रही है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समय करण को जादा फोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम न दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उसकी चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आब उस तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है ये न वह इसा ही देख आप बता है कि ऐसा एसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िए न हम भैल्यू देते हैं सब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं गए जान सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक चीज लोगों के सामने अभी पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिल्ता करेंगे आज पाके राष्ट लोग को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगों को तमसुल से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कब्द्या कर लिया है और कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत च करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं अज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आई से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब चिंता मत करिए उन लोगों के उपर हाना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट छी सबस्या दे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोग और जान रहे हैं जब एक बार आप पिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फाइदा होगा अपसे अपने कर बढ़िये हैं और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश द्यात समराठ चौधरे पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये अई से जसाद उनको छोड़कर करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये ख़OOड करके गया था अगया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शकर में है कि अंडबर्ड बोलेगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरق नहीं पड़ता है यह संकलबप है यह बिहार की जanto का संकलबप है 18 साल से मुख मंत्री है जanto लेक्त कर लिया कर आपको उखाड़ कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाइये किसी से मिल जाइये राहूल प्रवक्ता निरच कुमान इनिश्ट कांधी से मिल जाई जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीश कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीश कुमार जी हाप पइंट पहनते होंगे जब मेरे पिता देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोथरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमान ने निशा मुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं आमदवाड में कैदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरोल निकिसी का भी अरे परिवार का इसमों सभी चातियों का है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एवे लेबल से कुपी दे दिया जाएगा एक एक चीज परोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने लगए किया बहुत अच्छा हो गया, इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे, और उसको आगे क्या करना है, आपके भी मर्द करके, हम लोग करेंगे, अभी मर्द कुछ कुछी हम से. इसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, वो कोई साधारन है, उसके बाप कोई इजद कौन दिया, हम ने दिया ना, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये? इमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, असके उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये? और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पार्टी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंड बंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत आप बोल दिये था, आपको हम बता दिये, आप उत तो आपनी तो अच्छी-च्छी आप तो पी-जे-पी जो कर रहा है, शुरिए न, वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो, जो समझे आदे हमको गलिया है, तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है, तो छोड़ अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ में करेंगे पहले हा उस में रखेंगे हाभी आपको हमुँछ सुनेगे estásब्श के बाद स्वा कुछ करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करेंगे कि आप लोगो तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कप्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्दुपियों कर रहा है उतो जो इधर भर कर रहा है और इसलिए अंडबंडब परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिउ नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखने नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता कर है उन लोग के चाने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब चिंता मत करिए हम उन लोगों के उप पर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे दे आता है तो काह का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा अखबार देखत और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहीं हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखियेगा बहुत फायदा होगा आप से किता मत करिए आप लोग कर रहे हैं गहर पर खिंतु करने नहीं है रविखार पकाद और कई लोग कर रहे हैं आपको फिर मौका बढ़िया है वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीज़ेपी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा तो नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जनता ने तय कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाफ पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बयान बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से कह रही है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरन को जाना फोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे कोई सेंस नहीं है उस अपका देखो की चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उत्तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पूछी हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक चीज लोगों के सामने अभी तो अमनो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे अज सब की राय हम लोग सुने करेंगे और उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करेंगे जेपी लट्डा ने पार्टी को खतम कर देगे और तो एक्शुली देखिए पार्ट ये है कि आप लोगो तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कब्जा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियो कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंड़ बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अ किता मत करिए है अं लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते है अ उनलोग क्या क्या बोलता है उसको ध्यान नहीं देते है और आपको हम बता देते कि आज पहले आप जानते हैं हम बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो यंगर न हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा होगा आप से आप जिल्ता मत करिए अपनों में कर बढ़िया है और जेपी की जयनती पर आयुजित राच की जमारों में शरकत करने पहुचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराच चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजे पाप कोई जतक oni दिया हम ने दिया न और उसकान उमर वा कम था तो उसको कौन बना दिये एंयलें मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही, कोई फरक नहीं पड़ता है, यह संकल्प है, यह बिहार की जनता का संकल्प है, 18 साल से मुखमंत्री है, जनता ने तई कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है, और लालू जी से मिल जाईए, किसी से मिल जाईए, राहूल गांधी से मिल जनता जब संकल्प ले चुकी है, बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है, नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है, नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे, जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे, तीनो यु कि भारतिय जनता पाटी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है, जो अज्यानी है, राजनीत का महामुर्ख है, भाशाई रूप से लंपट है, और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ, कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में, जेल यात्रा में आम आमदवाड में रहे हैं, आमदवाड में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है, जो उनकी भाशा निकली है, और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत कर रहे हैं, सिध्य आपको लिए चलते हैं, अब सब लोगों को जो भी किया गया ह हाषोर का हैं, अरे परिवार का जिसमें, सभी चान दिया जाएं, और सब कays समय पूरा का पूरा सब गर के और हाउस में भी रख दिया जाएगा, अरे इक एक च्शी को लोग घानेंगे, हाउस में लोग रखेंगे, तो इसी लिए एक एक चीज को रख देगे हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे ज़े आउस बात आगे क्या करना है अब ही मर्ज करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से ने बहुत अच्छा करें है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं हो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया थाज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर में है कि अंड बंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सेंस नहीं है उस अपका, क्यों की चर्चा मत करिए, आप बोल दिये था, आपको हम बता दिये, आप तो अपनी तो अच्छी अच्छी, आप तो बीजे पी जो कर रहा है, वो इसा ही देख रहा है, कि ऐसा साल लोगों को कहो, जो समझे आदे हमको गलिया है, तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है, तो छोड़िये ना, हम भैलू देते हैं, अब आप अभी चिंता मत करिए, हम जो कुछ भी करेंगे, पहले हाउस में रखेंगे, अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जान लीज सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछिए हम से, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, देखे एक चीज लोगों के सामने, अभी तो पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे, असाब की राय हम लोग सुनेंगे, आप पार के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समयाभि मत चिल्ता करेंगे, चेत्रे पार्टी को पर्टी को कहत्म कर देगे, खुदे ककम हो जाएंगे, वो तो एक्च्यूली, देखे बाद ये है कि आप लोगों को तमसुरू से कह रहे हैं, कि पूरे मीडिया पर कब जा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदूपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप अगर वो निरने ले लेगी आई से मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अंड़ों के उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं उन लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कर उन्हों का स्टेट्में इसको बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहों हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौक आप लोग का रहे हैं कि उनके घर पर खिंतू करने नहीं देखेंगे और जेपी की जयनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अध्यात समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम्द के बैंतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते है उस शक्क 18 साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बयान बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं और इस बिजब्यार के मुख्य मंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने तय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे आउस बाद आगे क्या करना है करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछी हम से कह रही है कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे अपनी तो अच्छी आप को पीजे पीडों कर रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो खोड़िये न हम भैलू देते हैं जो कुछ मी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नीं कहेंगे जाह लिजीए सवी जमलों हाउस में रखेंगे छूच करेंगे देखे एक चीज लोगों के सामने अभी नौप पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे, अब सब की राय हम लोग सुनेंगे, अब उसके बाद जो कुछ में करना है सरकार को, वो उसी समय अभी मत चिंता कर लिए। विजनल पार्टी को कतम कर लिए, वो खुदे कतम हो जाएंगे। कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आईस से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगे। हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, वो लोग क्या क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बता देते हैं, कि आज कल उन्हों का इस स्टेटमेंट की सबसे जदे आता है, तो काय का हम जुठे देखें। पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा आख़वार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़ि आप लोग कर रहे कि, उनके घर पर किंतू करने नहीं रहे, रविकल्ट पर काणा और गयलोग कर रहे हैं, तो आप लोग कर रहे हैं और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी ने कहा जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है आठारा साल से मुक मंत्री है जनता ने तय कर लिया का आपको उखाड़ कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे हैं। और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे आगे क्या करना है अब ही मर्ज करेंगे अभी मत कुछ कुछी है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम न दिया ना और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये ए हमेलेया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ता आज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिए, आप बोल दिये था आपको हम बता दिये, आप तो अपनी तो अच्छी-च्छी, आप तो पीजे पी जो कर रहा है ये न वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको करिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये न हम भैल्यू देते हैं जो कुछ भी करेंगे पहले हाउसमें रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जाद लीजिए सब चीज हम लोग हाॉस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक चीज लोगों के सामने अभी पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाॉस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता कर देगे अज पाके राज्ट को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगों को तमसुरों से कह रहे है कि पूरे मीडिया पर कब्द्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैलिव नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता करिए उन लोग के चाने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं अज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आप इससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगे आप चिता मत करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सबसे ज़्या आता है तकाय का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर्न हो हम तो पुराने ल जान बूच कर वैसे वैसे लोगों को अमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के ब्यांतपत पलेटवार करते वे बीज़ेपी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा ते नितेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसक यह संकल्प है, यह बिहार की जंता का संकल्प है, 18 साल से मुख मंत्री है, जंता ने तई कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है, और लालू जी से मिल जाईए, किसी से मिल जाईए, राहूल गांदी से मिल जाईए, जंता जब संकल्प ले चुकी है, बारतिय जंता पाट के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोथरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा कि भारतिये जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमद वाड में कईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंत्र ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सबका उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा है इसको रख देगे हम लोगों ने लगा तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने रहे किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ ही है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पूकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते है उस शक्कर आप बोल दिये ता आपको हम बता दिये आप तो आपनी तो अच्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी अभी आपनो पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे कर देखेंगे राष्टा द्रश कर लिए कि पूरे मीडिया पर कब्जा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदूपीयों कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंड़ बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते है आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आइस से वो लता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेट्मेंट की सबस्यादे आता है तो काय का हम जुटे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज्यादा अखवार देख देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिय है तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर्न हो हम तो पुराने लोग और जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िय और जेपी की जहनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्यत समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जान बुझ कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सिम्र के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि निटेश कुमार जितनी गाली दे मुझे प्रक नहीं बढ़ता है जिसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री हैं जनता ने कर लिया कि आपको उखाड़ impressive देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाई राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले और सीम के बयान पर बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड म में आमदवाड में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंत्र ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा उसी लिए एक एक चीज़ को रख देगे हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ भी है रही है कि लालुयादव के दबाव में आपके जाला फोकस दिया है वहज़ा कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं ऑन कोई साधरन है उसके बाप कोई जत कौन दिया, हम ने दिया न, और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये, एमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, और उसका उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पाट ईसका कोई Скण संस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं। पॉल दिये थापको हम बता दिये आप तो अपनी तो अचा-चान कि आफ 투.на अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ बी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जाद लिजीए सब चीज हम लोग हाउस पे रखेंगे अभी आप मत पुछी है हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी नोपार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस पे एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेगे आउस के बाद जो क कर देखेंगे कि आप लोगों को तमसुन से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कमजा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे करस्दूपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट भी देखने नहीं जाते आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब किता मत करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेट्मेंट की सब स्यादे आता है तो कहा हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तो इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तो फिर देखे कियेगा बहुत फायदा हुगा तो वो करें कि अपरों में कर बढ़ी है तो कि अपरों में कर बढ़ी है और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जम नतीश कुमार ने बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीज़ेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं स्दियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष समराच चौधरी ने कहा ते निटेश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्क साल से मुख मंत्री है जनता ने तय कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमा और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राथ जोधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस मिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अपने जीवन के साथ मिल करके हम लोगों ने टाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको लाद आगे क्या करना जो हम लोग करेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी हम से कि लालु यादव के दवाव में आपने वाई का समय करण पर जाना पोकस दिया है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया ना और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया था अज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं ह उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उसके चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप तो आपनी तो अच्छी-च्छी आप तो पीजे पीजो कर रहा है तो यह वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैली देते हैं अब आप अभी चीनता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे, अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे, जालीजीए, सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछी है हमसे, हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, एक एक चीज लोगों के सामने, अभी नोपाटी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस मे करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिल्ता कर देंगे कि शेत्रिय पार्टी को खतम कर देंगे खुड़ा कतल हो जाएंगे वो तो एक्षुली देखिए बात यह है कि आप लोगों से कर रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है कोई सरकार के पैसे कर संदूपियों कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई भी वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिता मत करिए उन लोगों के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का अलत है तो अगर वो निरने ले ले वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेट्मेंट जी सबसे ज़े आता है तो काय का हम जुट्टे देखें पहले आप जानते हैं हम बच्पन से कितना जयादा आख़वार देखते थे आज कितना यंगर नहों हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिख होगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फाइदा होगा और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिम्रतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे मौहीं सिम्र के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पार्टी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते है उस शक्क संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड़ कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाइए किसी से मिल जाइए राहुल गांदी से मिल जाइए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जंता पाटी के नित्रि के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोथरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा ह कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदव में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का तो सभी चातियों का है और सब का उसी समय पूरा का पूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा तो इसी लिए एक एक चीज को रख देगे हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है अब ही मर्द करके हम लोग करेंगे अब ही मर्द कुछ कुछ ही हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे है उसके बाप कोई जट कौन दिया हम ने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पार्टी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंड बंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करि आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उतो आपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गली आए तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तब स्थोड़िये न हम भैल्यू द अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पूछी है हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीज लोगों के सामने अभी तो प्रिजनल पार्टी को खतम कर देंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरू से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम्जा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियो कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगे हम उन लोगों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ही सब से ज़्याता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हम बच्पन से कितना ज्यादा अखबार देखते थे अखितना ज्यादा सब शीद देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर न और जेपी की जैनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अद्यात समराच चौधरे पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराच चौधरी ने कहा कि निशे कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है कि इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधरन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम न दिया न और उसका उमरवाग कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते है उस शक्कर में है कि लट बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जनता ने तय कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाफ पइंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बया बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहें हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं हम लोगों के साथ मिल करके हम लोगों ने रखाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको लाद आगे क्या करना है करके हम लोग करेंगे अब ही मत कुछ कुछ है हमसे कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समय करण पर जाना फोकस दिया है कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उनको छोड़ करके कि आए हम उसको मंतरी कहा बना दिये आउसको छोड़ करके गया है रोज पाटी बदल रहु सका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते उस शक्कर में है तो अपरी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पीजू कर रहा हूं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछ भी हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी पमनो पाटी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक पाट को रख देगे, अब सब की राय हम लोग सुनेंगे, अब उसके बाद जो कुछ भी करना है सरकार को, वो उसी समय अभीमत चिंता कर लिए। अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आप तो मत चिंता करिए। उन लोगों के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आइस से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगे। हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं। वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते, और आपको हम बता देते, कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबसे दे आता है, तो काय का हम जुठे देखें। पहले आप जानते हैं, हम बच्पन से कितना ज़्यादा आख़वार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे। और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर नहीं हो, हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिखोगे, और एक एक बात रखियेगा, बहुत फायदा होगा आप जिन्ता मत करिए। और जेपी की जैनती पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे, जिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अध्यात समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा, का आप बीजेपी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है, जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे। वहीं स्थियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा, ति नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है। स्थियम काली have a fast 5 होливо. इसके बाप कोhea जतनी कौं दिया हमने दिया о अउसका उमरवा कम था तो इसको कौहन बना दिये यहिन शपड़ियर मंतری इसके पिता जी बना पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे थे और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परेटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रुप से लंपट है और साथी साथ इस बाद का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदव काईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं है का उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और आउस में भी रख दिया जाएगा सब एवे लेवल से को भी दिया जाएगा हाउस में लोग रखेंगे तो इसीलिए एक एक चीज़े को रख देगे हम लोग generating सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको लाद आगे क्या करना है जो हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछी है मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पाटी बदला, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिये, आप बोल दिये था आपको हम बता दिये, आब उत तो आपनी तो अच्छी-अच्छी आप तो बीजे पी यो कर रहा है, वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो, जो समझे आदे हमको कलिया है, तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है, तो छोड़िये ना हम भैलू दे करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी हम से हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीज लोगों के सामने अभी पमनोपाटी का मिटिंग कर अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे असाब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभीमत चिंता करें क्या चेत्रे पार्टी को खतम कर देंगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कब क्या कर लिया है अग कोई सरकार के पैसे कर सदूपियों कर रहा है उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिता मत करिए आप तो बच चिता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आ इससे मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा आप चिता मत करिए हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट ठी सब से ज़य आता है तो काय का हम जुटे देखें पहले आप जानते हैं हम जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तब फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़ियां हो जेगा यंगर नहीं हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा तो इतना बढ़िया लिखोगे और एक एक बात रखिएगा बहुत फायदा हो तो वो करें कि आप लोग करें कि उनके घर पर खिंती करने नहीं है रविचांगर पखाद और कई लोग कर रहे हैं आप लोग कर बढ़िया है और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे जिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे मुईस्तियम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि निटीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये जितना गाली देना देते रही कोई फर्क नहीं पड़ता है यह संकल्ब है यह बिहार की जंता का संकल्ब है 18 साल से मुखमंत्री है जनता ने तय कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाइए किसी से मिल जाइए राहुल गांदी से मिल जाइए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है। नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे हैं। भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश सद्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाड म में आमदवाड में कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस विजब्यार के मुख्यमंत्र ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है अरे परिवार का निसमें सभी चांचियों का है और सबका उसी समय पूरा का पूरा सब गर के और आउस में भी रख दिया जाएगा जब एक चीज को रखेंगे, तो इसलिए एक एक चीज को रख देगे, हम लोगों ने देखेंगे, बहुत अच्छा हो गया, इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे, और उसको आगे क्या करना है, अच्छा करेंगे, अब ही मर्ग कुछ कुछी है, अच्छा कह रही है कि लालू यादव के दवाव में आपने वाई का समिकरन पर जादा पोकस दिया है, इसका कोई मतलब है, जिसका आप नाम ले रहे हैं, वो कोई साधारन है, उसके बाप को इजत कौन दिया, हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था, तो उसको कौन बना दिये, एमेलिया मंत्री, इसके पिता जी बना दिये, और उसका उनको छोड़ करके आया, हम उसको मंत्री कहां बना दिये, और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका देखें कि चर्चा मत करिए आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के भी चेंता मत करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आप को हम कुछ नहीं कहेंगे जाग लिजिए सब चीज हम लोग हाउस नहीं करेंगे अभी सम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक चीज लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिगे क्या चेत्रे पार्टी को कटम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बात यह है कि आप लोगो तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियों कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते है आप चिंता मत करिए आप तो बत चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ति होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा अब उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं वो लोग क्या-क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते कि आज कर उन्नों का स्टेटमेंट ही सबस्यादे आता है तक का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना सब देखते थे आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा यंगर्न हो हम तो पुराने लोगों को जान रहे हैं और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश अध्यात समराठ चौधरे पर जम करने शाना साधा का आप बीजेपी जान बोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सिम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीजेपी प्रदेश रध्याक्ष समराठ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहाँ बना दिये और उसको छोड़ कर करके गया था जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुख मंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहुल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बा देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जोधरी के परटवा पर जेडियू प्रवक्ता नीरज कुमार ने निशाना सा कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बात का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदव काईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंत्र ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं करें अब सब्लों को जो ही किया घया आरो सब सब्सक्राइब आए परिवार का सभी चातिक हों कहा है को सब काॉस्सक्राइब पूरा का फूरा सब प्रा के रख दिया जाएगा सब एब लेडों से को लग दे मेंने gettinूप हूस ने लोग रखेंगे तो इसी लिए एक ऐक ची पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने रटाय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है अब ही मर्ज करेंगे अब ही मर्ज कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे करें हैं कि अंड्वन्ट बोलेंगें उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं है उस अपका आपको हम बता दिये आप आपनी तो आची आपको पी-जे-पी दो कर रहा है कि आइसा इसा लोगों को कहो जो समझे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैलू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जान लिजिए सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछिए हम से हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता कर देगे पार्टी को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बाद ये है कि आप लोगो तमसुरू से कहा रहे है कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर्ष्दूपियो कर रहा है वो तो जो इधर दर कर रहा है और इसलिए अंड़ बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जूट कर रहे हैं आज जनता का जो हालत है तो अगर वो निरने ले लेगी आईस से मुक्ती होगा तो देश बहुत आगे बढ़ेगा पर कुछ नहीं कहना चाहते है वो लोग क्या भोलता है उसको ध्यान नहीं देते हैं आपको बता देते कि आज कल उन्नों पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा आखवार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तब फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया ह जिएगा यंगर नहों, हम तो पुराने लोगों को न जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिखोगे, और एक एक बात रखिएगा, बहुत फायदा होगा, आप जिंता मत करिए आपनों में करबड़ी है जिए वड़ाने लोग इतना बढ़िया है जियर अपनों में करबड़ी है वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के ब्यांतपत पलेटवार करते वी बीज़ेपी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा तो नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है उसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये अजितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्ब है ये बिहार की जनता का संकल्ब है 18 साल से मुखमंत्री है जनता ने तय कर लिया है कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के लिए और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश शद्यक्ष सम्राट जौधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है जेल यात्रा में आमदवाड में रहें हैं आमदवाड में कईदियों का उसी रूप से ब्रवार होता है जो उनकी भाषा निकली है और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरोनिकिस्षी का भी अरे परिवार का जिसमें सभी चाती बोगा है तो सभ का उसी समय पूरा का फूरा सब करके और हाउस में भी रख दिया जएगा सब एवे लेवल से को भी दिया जएगा एक एक चीज़ को दानेगे हाउस में हम लोग रखेंगे तो इसी लिए एक एक चीज़ को रख देंगे हम लोगों को सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे करेंगे हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ है कि लालू यादव के दबाव में आपने वाई का समिकरण को जाना फोकस दिया है वह कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वह कोई साधारन है उसके बाप को इज़त कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करिए, आप बोल दिये था, आपको हम बता दिये, आप पूँ तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो बीजे पी जो कर रहा है वह इसा ही देख रहा है कि ऐसा ऐसा लोगों को कहो जो समझे आधे हमको गलिया है तो उसी तरह के लोगों को बना दिया है तो छोड़िये ना हम भैल्यू देते हैं अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जालीजिये सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे अभी आप मत पुछी है हमसे हमसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देख एक चीज़ लोगों के सामने अभी तुम पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में केक पार को रख देगे अब सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिगे क्या है चेत्रे पार्टी को खतम कर देगे वो तो एक्शुली देखिए बाद यह है कि आप लोगो तमसुरों से कहा रहे है कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदुपियोग कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते आप चिंता मत करिए आप तो मत चिंत लेगी आई इससे मुक्ति होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगे अंड़ लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं उन लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते और आपको हम बता देते कि आज कर उन्हों का स्टेट्मेंट की सब से दे आता है तो का है का ह जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा आखवार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ति मिल जाएगी तो फिर देखेंगे और आप लोग इतना ब कर देखेंगे और जेपी की जनते पर आयुजद राच की समारों में शरकत करने पहुँचे सिम्नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश देख समराच चोधरी पर जम करने शाना साधा का आप बीज़पी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे मुईस्तियम के बयांतपत पलेटवार करते वी बीज़पी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नितीश कुमार जितनी गाली दे मुझे कोई परक नहीं पड़ता है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है आठारा साल से मुखमंत्री है जनता ने तय कर लिया कि आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारतीय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाफ पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के बारतीय जनता पाटी ने ऐसे विप्ति को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है जो अज्ञानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदवाद में रहे हैं और इस बिजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश कमार मेडिया से बाचीत करें सिध्य आपको लिए चलते हैं कि अपने पार्टियों के साथ मिल करके हम लोगों ने तै किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम हाउस में रखेंगे आगे क्या करना है हम लोग करेंगे अभी मर्ज करेंगे अभी मर्ज कुछ कुछी है इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजत कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया, थाज गया है, रोज पार्टी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंड बंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करि आप बोल दिये था आपको हम बता दिये, आप तो अपनी तो अच्छी अच्छी आप तो पी, जे, पी जो कर रहा है, पूहिए न हो इशा ही देख रहा है कि अईसा ऐसा लोगों को कहो जो सम्झे आदे हमको गलिया है तो उसी तरह के नोगों आप अब उहां कुछ है करेंके पहले हाऊस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे जाली जीए हम हाऊस पर रखेंगे अभी मत मुछ हामसे हम अभी कुछ नहीं कहेंगे एक एक चीर दिल fix papa पाट्प मौनों पार्टी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में केक पार को रख देगे, अब सब की राय हम लोग सुनेंगे, अब उसके बाद जो कुछ में करना है सरकार को, वो उसी समय अभीमत चिंता करें। अब तो एक्शुली, देखिए, बात यह है कि आप लोगों तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे एक अच्छा दूपियों कर रहा है, वो तो जो इधर-धर कर रहा है, आइसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आप तो बत चिंता करिए, उन लोगों के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आइस से मुक्ती होगा, तो देश बहुत आगे बढ़ेगे, आप चिंता मत करिए, हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, उन लोग क्या क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बत जा देते, कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंट की सबस्यादे आता है, तो का है का हम जुठे देखें, पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज्यादा आखवार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबाद कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तब फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िया हो जेगा, यंगर न हो, हम तो पुराने लोग को जान रहे हैं, जब एक बार आपको फिर मौका मिलेगा, तो इतना बढ़िया लिखोगे, और एक एक बात रखियेगा, बह अपरों में कर बढ़िये हैं, जब आप फिर मौका मिलेगा, और जेपी की जयनती पर आयुजित राच की इस समारों में शरकत करने पहुंचे, सिम नतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रध्याक समराच चौधरी पर जम करने शाना साधा, का बीजेपी जान बूच कर व करने गाली दे मुझे कोई परक नहीं बढ़ता है। रोज पाटी बदला, उसका कोई मतलब है, कोई पाटी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है। जब संकल्प ले चुकी है, बारतीय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड कर फेकना है। नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है, नितीज कुमार जी हाप पइंट पहनते होंगे, जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे। जो अज्यानी है, राजनीत का महामुर्ख है, भाशाई रूप से लंपट है, और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ, कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में, जेल यात्रा में आमदवाड में रहे हैं, आमदवाड में कैदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है, जो उनकी भाशा निकली है। हम लोगों ने तै किया, बहुत अच्छा हुगया, इसको सबसे पहले, हम हाउस में रखेंगे और उसका आगे क्या करना है अब भी मर्द करके हम लोग करेंगे अभी मर्द कुछ कुछी हम से इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं हूँ कोई साधारन है उसके बाप कोई जत कौन दिया हम ने दिया और उसका उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसका उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया, ताज गया है, रोज पार्टी बदला है, उसका कोई मतलब है, कोई पार्टी नहीं, उसका कोई सिंस नहीं है, उसकी बात क्यों करते हैं, उस शक्कर में है, कि अंडबंड बोलेंगे, उसका कोई मतलब है, कोई सिंस नहीं है, उसकी चर्चा मत करि आप बोल दिये था आपको हम बता दिये आप उसी तरह के लोगों को बना दिया है तुर चोड़िये न हम भायलूदेते हैं. अभी चुनता मत करिए. हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाॉस में रखेंगे. अभी आपको हम कुछ नहीं कहेंगे. जानलिजीए. सब चीज हम लोग हाॉस में रखेंगे. अभी आप मत पूचिए हम से. हम अभी कुछ नहीं कहेंगे देखे एक चीज लोगों के सामने अभी अमनों पार्टी का मिटिंग कर लिए अब पूरे हाउस में एक एक पार को रख देगे आज सब की राय हम लोग सुनेंगे आउस के बाद जो कुछ भी करना है सरकार को वो उसी समय अभी मत चिंता करिगे कर रहे हैं कि सेत्रिय दलों को कटम कर लेगे वो तो एक्ष्वली देखिए बाद यह है कि आप लोगों को तमसुरों से कह रहे हैं कि पूरे मीडिया परकम्जा कर लिया है आप कोई सरकार के पैसे कर सदूपियो कर रहा है वो तो जो इधर-धर कर रहा है और इसलिए अंड़-बंड़ परचार कर रहा है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देखरे नहीं जाते हैं आप चिंता मत करिए आप तो बच चिंता करिए उन लोग के चाहने से कुछ होगा अब आगला चुनाव में जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं अज जनता का जो हालत है तो अगर वो न दिरने ले लेगी आई इससे मुक्ती होगा तो देश वहुत आगे बढ़ेगा अब करिए उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं उन लोग क्या क्या बोलता हम उसको ध्यान नहीं देते हैं और आपको हम बता देते हैं कि आज कल उन्हों का स्टेट्मेंट ही सब स जादे आता है तो का है का हम जुठे देखें पहले आप जानते हैं बच्पन से कितना ज़्यादा अख़बार देखते थे आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी तो फिर कियेगा बहुत फाइदा हुगा तो वो करें कि आप जिन्ता मत करिए तो अब कर बड़ी है तो अब कर बड़ी है और जेपी की जहनते पर आयुजित राच्किय समारों में शरकत करने पहुंचे सिमनतीश कुमार ने बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराठ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का बीजेपी जानबोच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सियम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीजेपी प्र जत कौन दिया हमने दिया ना उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये एमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं कि अंडबंड बोलेगे उसका कोई मतलब जितना गाली देना देते रही होई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जंता का संकल्प है 18 साल से मुखमंत्री है जंता ने तै कर लिया का आपको उखाड कर फेक देना है और लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जंता जब संकल्प ले चुकी है बारतिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाड़ कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के रहे थे और सीम के बयान पर बीजेपी प्रदेश रद्यक्ष समराथ जौधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है कि भारतिय जनता पार्टी ने ऐसे व्यक्ति को प्रदेश रद्यक्ष बना दिया है जो अज्यानी है राजनीत का महामुर्ख है भाशाई रूप से लंपट है और साथी साथ इस बाग का एहसास हुआ कि लगता है कि अपने जीवन के काल खंड में जेल यात्रा में आमदव कईदियों का उसी रूप से ब्रभार होता है जो उनकी भाशा निकली है और इस बीजब्यार के मुख्यमंतर ने तीश्कमार मेडिया से बाचीत कर रहें सिध्य आपको लिए चलते हैं करते हैं अब सब लोगों को जो भी किया गया है आरो ले किसके का अरे परिवार का जिसमें पूरा का सब करके और हाउस में भी रख दिया जाएगा सब एक एक चीज को रख देगे तो इसलिए एक एक चीज को रख देगे हम लोगों ने तैय किया बहुत अच्छा हो गया इसको सबसे पहले हम आउस में रखेंगे और उसको आगे क्या करना है अब ही मर्ज करके हम लोग करेंगे अभी मत कुछ कुछ ही हमसे इसका कोई मतलब है जिसका आप नाम ले रहे हैं वो कोई साधारन है उसके बाप को इजद कौन दिया हम ने दिया न और उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये इमेलिया मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उसको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहा बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताज गया है रोज पाटी बदला है उसका कोई मतलब है कोई पाटी नहीं उसका कोई सेंस नहीं है उसकी बात क्यूं करते हैं उस शक्कर मे कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है कोई सेंस नहीं उसमका देखेंजिकी चर्चा मत करीए आप बोल दिये था अपको हम बता दिये में अब तो एच्छी आप तो भी जे पीजों कर रहा रहा है पंडे जैर ही आइसा और धैसा लोगों को कहो जो श्मरे आदे हम को ग अब आप अभी चिंता मत करिए हम जो कुछ भी करेंगे पहले हाउस में रखेंगे अभी आपको हम कुछ नहीं‍गे जार लिजिये सब चीज हम लोग हाउस में रखेंगे, अभी आप मत पुछी है हम से, हम अभी कुछ निंग कहेंगे, देख एक चीज लोगों के सामने अभी पाटी का मिटिंग कर लिए, अब पूरे हाउस में एक एक बाग को रख देगे, असाब की राय हम लोग सुनेंगे, आउस के बाद जो कर रहे हैं कि पूरे मीडिया पर कम क्या कर लिया है, आप कोई सरकार के पैसे कर संदूपियोग कर रहा है, वो तो जो इधर दर कर रहा है, आई इसलिए अंडबंड परचार कर रहा है, तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, अब तो हम उन लोगों का कोई स्टेट्मेंट देख करें नहीं जाते हैं, आप चिंता मत करिए, आप तो बच चिंता करिए, उन लोगों के चाहने से कुछ होगा, अब आगला चुनाव में, जो हम लोग जितना सबनों को एक जुट कर रहे हैं, आज जनता का जो हालत है, तो अगर वो निरने ले लेगी, आइस से मुक्ती होग तो देश बहुत आगे बढ़ेगा, हम उन लोगों के उपर कुछ नहीं कहना चाहते हैं, वो लोग क्या-क्या बोलता है, हम उसको ध्यान नहीं देते हैं, और आपको हम बता देते हैं, कि आज कल उन्हों का स्टेटमेंटी सब से ज़या आता है, तो काय का हम जुठे देखे पहले आप जानते हैं, बच्पन से कितना ज़्यादा आख़बार देखते थे, आज कल सब चीज को बरबात कर दिया है, तब इन दिनों कुछ दिन के लिए हम नहीं देखते, आप फिर जब उससे मुक्ती मिल जाएगी, तो फिर देखेंगे, और आप लोग इतना बढ़िय पहले हम नहीं देखते जानते हैं, आप लोग इतना बढ़िया है, तो आप लोग कर बढ़िये हैं, बस्त बढ़िये हैं, बस्तुमें हैं, तो फिर जब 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 आएगे, राजकिये समारों में शरकत करने पहुँचे, जम रतीश कुमार ने बीज़े पी प्रदेश द्य समराथ चौधरी पर जम कर निशाना साधा का आप बीज़पी जानबुच कर वैसे वैसे लोगों को हमारे पीछे लगा रहा है जो सबसे ज्यादा हमको गाली दे वहीं सेम के बयांतपत पलेटवार करते वे बीज़पी प्रदेश रध्याक्ष समराथ चौधरी ने कहा कि नि उसका उमरवा कम था तो उसको कौन बना दिये मंत्री इसके पिता जी बना दिये और उनको छोड़ करके आया हम उसको मंत्री कहां बना दिये और उसको छोड़ करके गया ताद गया है रोज पार्टी बदला उसका कोई मतलब है कोई पार्टी नहीं उसका कोई सिंस नहीं है उसकी बात क्यों करते हैं उस शक्कर में है कि अंड बंड बोलेंगे उसका कोई मतलब है जितना गाली देना देते रही कोई फरक नहीं पड़ता है यह संकल्प है यह बिहार की जनता का संकल्प है लालू जी से मिल जाईए किसी से मिल जाईए राहूल गांदी से मिल जाईए जनता जब संकल्प ले चुकी है बारचिय जनता पाटी के नित्रित में आपको उखाण कर फेकना है नितीज कुमार जी मेरे पिता जी से 20 साल चोटे है नितीज कुमार जी हाप पैंट पहनते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे थे तीनों युद्ध लड़ा है और तीनों युद्ध लड़कर देश की राजनीत में आने का काम के है और सीम के बयान पर बेज़ेपी प्रदेश रद्यक्ष सम्राथ जोधरी के परटवार पर जेडियू प्रवक्ता नीरच कुमार ने निशाना साधा है झाल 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 झाल